Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 16th of October 2021. तो गाइज आज है तारीख 16 अक्टूबर 2021 और है सैटरडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav Education. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो, अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। नाउ ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, Daily Current Affairs के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है बे ऑफ बिस्के को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इसके आसपास कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं, अच्छे से मैप में देखना। फिर आकर नीचे कॉमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि यूपीएससी प्रीवियस ईयर साल 2005 के प्रीलिम्स में पूछा गया है। आप लोग को मालूम होगा डेली बेसिस पर हम लोग एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी कवर कर रहे हैं। क्वेश्चन क्या था, according to the census 2001 which one of the following Indian states has the maximum population in India after Uttar Pradesh. यानी जो 2001 वाला सेंसस था, 2001 वाली जो जनगणना थी, उसके अकॉर्डिंग अगर हम बात करें भारत के अंदर कौन सा राज्य उत्तर प्रदेश के बाद एक ऐसा राज्य है जहां पर जनसंख्या सबसे ज़्यादा है। तो नीचे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर आप लोग दे सकते हो। 11 जुलाई का जो वीडियो था उसके अंदर मैंने आप लोगों को क्लियरली ये बताया था, एग्जैक्टली इसका आंसर आप लोगों को मालूम होना भी चाहिए। सर्च करना और सही से इसका आंसर फाइंड आउट करना। ऑप्शन आपको दिए गए हैं A West Bengal, B Maharashtra, C Bihar और डी तमिलनाडु। आराम से आप लोग आंसर दे सकते हो, अभी भी यहाँ पर बहुत क्लियरली आंसर दे पाओगे। ओके, नहीं मिलता है आंसर तो कोई बात नहीं, इसका आंसर मैंने आप लोग को नीचे प्रोवाइड करवा रखा है, साथ ही साथ टेलीग्राम पर भी प्रोवाइड करवा रखा है, वहां से आप लोग देख सकते हो। साथ ही साथ जो डेली बेसिस पर मैं बोलता हूं, आज आपने अपना क्या क्या टारगेट सेट करना है वो सब टारगेट रख कर फिर नीचे कमेंट सेक्शन में उसके बारे में टाइप करना कि क्या क्या पढ़ने वाले हो, और रात में सोने से पहले अचीव करने की वो पूरी पूरी कोशिश करनी है। तो चलो शुरुआत करते हैं। यह है आज का सबसे पहला आर्टिकल। देखो एग्जाम के लिए तो इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इस आर्टिकल में कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसके बारे में मालूम होना चाहिए, क्योंकि रेगुलरली एडिटोरियल में भी यहाँ पर ये आर्टिकल्स कवर हो रहे हैं। आज भी एडिटोरियल में इस टाइप का आर्टिकल आया है, उसको तो डिस्कस करेंगे हम। यहाँ पर मैं आपको छोटी सी इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ इस आर्टिकल में एग्जैक्टली क्या बोला गया। तो पुलिस के द्वारा यहाँ पर स्टेटमेंट दिया गया है कि अभी हाल ही में हमने कश्मीर के अंदर बहुत सारे सिविलियंस की डेथ होते हुए देखा है, बहुत सारे सिविलियंस को मारा गया है। अब यहाँ पर पता यह लगाया पुलिस वालों ने कि जो ये सिविलियंस की डेथ हुई है इसके पीछे दो मिलिटेंट्स हैं। अब वो दो मिलिटेंट्स हैं, इनको इनका एनकाउंटर भी कर दिया गया है, इन दोनों मिलिटेंट्स को मार दिया गया है और फ्राइडे में ये सारा इंसिडेंट हुआ। तो इसके बारे में एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप देख पाओगे।
इनको मारने के बाद साथ ही साथ यहाँ पर लगातार दूसरा एक तरीके से दिन हो चुका है, सर्च ऑपरेशन जारी है वहाँ पर, क्योंकि हमने देखा हाल ही में एक गन फाइट देखने को मिला, हमारे जवान शहीद हुए हैं, प्लस बहुत सारे सिविलियंस की डेथ हुई है इस पूरे के पूरे इंसिडेंट के अंदर, इस पूरे सिनेरियो के अंदर। आज के टाइम पर कश्मीर में सिनेरियो काफ़ी ज़्यादा बेकार सा आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो इन सब चीज़ों के दौरान अभी सर्चिंग जारी है, लगातार हम लोग और भी बहुत सारे लोगों को फाइंड आउट कर रहे हैं, साथ ही साथ जिन्होंने यहाँ पर ये सिविलियंस को मारा है उसके साथ साथ यहाँ पर आप देख पाओगे कि अभी हमने ये फाइंड आउट करके उनका एनकाउंटर भी किया। ये चीज़ें यहाँ पर पुलिस के द्वारा पुलिस ये स्टेटमेंट दिया गया है। ओके, तो छोटी सी इन्फॉर्मेशन है एग्जाम के लिए, कुछ ऐसी खास इंपॉर्टेंट नहीं है, बट यहाँ पर इसके बारे में मालूम होना चाहिए क्योंकि रेगुलरली ये आर्टिकल्स कवर होते रहेंगे, तो फिर आपको एक बेसिक सा पता होना ही चाहिए। नाउ यहाँ पर छोटी छोटी और इन्फॉर्मेशन दे रखी है, नाम दे रखा है कि किस किस को मारा है, कहाँ से बिलोंग करता है, तो यहाँ पर आप इसको स्किप कर सकते हो। अदरवाइज आते हैं एक छोटे से इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। ये जो आर्टिकल है ये अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आर्टिकल जीएस पेपर टू हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है क्योंकि हेल्थ टॉपिक हमारे यूपीएससी में क्लियरली मेंशन्ड है। जैसा मैं आप लोगों को बोलता हूँ हमेशा सिलेबस लेकर बैठा रहा करो, सिलेबस के अंदर जितने भी आर्टिकल्स आ रहे हैं उनको अपने सिलेबस से रिलेट करते रहा करो। अभी डब्ल्यू एच ओ ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने एक स्टेटमेंट दे दिया है, जो टीबी है मतलब ट्यूबरक्लोसिस वाली बीमारी है, इसकी वजह से जो लोगों की जान जा रही है उसके अंदर काफ़ी हद तक इंक्रीमेंट देखने को मिला है, मतलब कि डेथ काफ़ी हद तक बढ़ी है और वो जो डेथ है उसके पीछे का कारण है ट्यूबरक्लोसिस। और ये सारा सिनेरियो पेंडेमिक के टाइम पर देखने को मिल रहा है। ऑब्वियसली आपको मालूम है कोरोना वायरस का समय चल रहा है, तो इन सब चीज़ों के अंदर आप देख पाओगे टीबी के केसेस भी लगातार बढ़ रहे हैं और टीबी की वजह से डेथ भी लगातार इंक्रीज हुई है। तो कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक ने यहाँ पर बुरा हाल तो किया था, आप लोगों को मालूम होगा। साथ ही साथ यहाँ पर 2021 की जो ग्लोबल टीबी रिपोर्ट आई है, और ये जो टीबी रिपोर्ट है इसको किसने रिलीज़ किया है ध्यान रखना, रिसेंटली इसको रिलीज़ किया है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं कि इस पर्टिकुलर रिपोर्ट को कौन सी बॉडी रिलीज़ करती है, तो ध्यान रखना 2021 का जो ग्लोबल टीबी रिपोर्ट है रिसेंटली रिलीज़ किया गया वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू, और इन्होंने बताया इंडिया भी एक वो सिचुएशन के अंदर आता है, वर्स्ट कंडीशन है यहाँ पर। और इंडिया के साथ साथ और भी बहुत सारी कंट्रीज आप देख पाओगे जैसे कि इंडोनेशिया, फिलीपींस, चाइना, यहाँ सभी जगह पर टीबी के केसेस आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ डब्ल्यू एच ओ ने एस्टिमेट किया कि लगभग 4.1 मिलियन जो पीपल हैं आज के टाइम पर वो सफ़र कर रहे हैं टीबी की बीमारी से, ये आप देख पाओगे। और ये ऐसे लोग हैं जिनको अभी तक डायग्नोस नहीं किया गया है, पता नहीं लगाया गया है कि हाँ यार इनको ट्रीट नहीं किया गया है। तो आप देख पाओगे आज के टाइम पर ये एक तरीके से जब इनको डायग्नोस नहीं किया गया तो साथ ही साथ यहाँ पर बोला गया इनको ऑफिशियली भी रिपोर्ट नहीं किया गया नेशनल अथॉरिटीज़ के अंदर। तो ये काफ़ी सारे लोग देखने को मिलेंगे और ये आप डेटा देख पाओगे कि बहुत ज़्यादा इंक्रीमेंट हुआ है। ये हमने देखा अभी करंटली अगर हम बात करें 4.1 मिलियन लोग सफ़र कर रहे हैं टीबी की बीमारी से, लेकिन इससे पहले साल 2019 में ये डेटा हुआ करता था 2.9 मिलियन। तो आप कह सकते हो 2019, 20 और 21 इतने समय में यहाँ पर इतनी तेज़ी से इंक्रीमेंट देखने को मिला है इस ट्यूबरक्लोसिस।
डिजीज़ के अंदर, ये आप लोग देख पाओगे। तो एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है और एग्जाम में डेफिनेटली यहाँ पर इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन आ सकते हैं, क्योंकि डिजीज़ के रिगार्डिंग हर साल एक क्वेश्चन आता ही आता है, चाहे आप लोग रिसेंटली कितने भी साल के पेपर्स देख लो, डिजीज़ के रिगार्डिंग क्वेश्चन हर साल देखने को मिलता है। ओके, अब हम बात करते हैं ट्यूबरक्लोसिस के बारे में। एग्जैक्टली ये होता क्या है, इसमें बहुत सारी इंपॉर्टेंट फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन जो कि प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। जैसे मैंने बताया आर्टिकल जीएस पेपर टू हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, सिलेबस से रिलेट कर दिया है। बात करेंगे टीबी, टीबी होती कैसे है, तो यहाँ पर एक बैक्टीरिया से होता है, ठीक है, बैक्टीरियम जिसको हम लोग बोलते हैं माइकोबैक्टीरियम। आपको मालूम होगा टीबी हाल ही में चर्चा में थी क्योंकि एक वैक्सीन है जो कि टीबी को क्योर कर रही है। उस वैक्सीन का नीचे नाम कॉमेंट सेक्शन बता सकते हो, क्योंकि हाल ही में हमने Daily Current Affairs वाले वीडियो में डिस्कस किया था। लगभग मुझे डेट याद है ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर के करीब हमने यहाँ पर इसका डिस्कशन किया था। अब बात करते हैं जो टीबी एक बैक्टीरिया से होता है, मैंने आपको बताया माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, इसकी वजह से यहाँ पर ये टीबी देखने को मिलता है। और ये जो बैक्टीरिया है कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है, ये खुद यहाँ पर इसी प्रकार की फैमिली माइकोबैक्टीरिया के फैमिली से बिलोंग करता हुआ नजर आता है, ये आप लोग ध्यान रख सकते हो। और ये जो माइकोबैक्टीरिया है ये टीबी के साथ साथ लेप्रोसी जैसी बीमारी भी क्रिएट कर देता है ह्यूमंस के अंदर, साथ ही साथ बहुत सारे एनिमल्स के अंदर इस प्रकार की बीमारी क्रिएट हो जाती है इस बैक्टीरिया की वजह से। ये एक आप आइडिया रख सकते हो। अब इससे होता है कि टीबी के अंदर ज़्यादातर जो लंग्स हैं वो ज़्यादा अफेक्ट होते हैं, साथ ही साथ और भी ऑर्गन्स को अफेक्ट करता है, लेकिन लंग्स ज़्यादा डैमेज होते हुए नजर आते हैं। और ये जो टीबी बीमारी है ये कोई नई बीमारी नहीं है, अपने आप में बहुत समय लंबे पहले लंबे समय से पहले से यहाँ पर ये चर्चा में देखने को मिलती है। यहाँ पे आप देख पाओगे टीबी एक वेरी एंशिएंट डिजीज़ है। एंशिएंट डिजीज़ का मतलब बहुत लंबे समय से देखने को मिली है। एग्जैक्टली यहाँ पर इजिप्ट के अंदर ये एग्जिस्ट करती थी 3000 बीसी के आसपास। तो आप इसके बारे में एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। साथ ही साथ एक अच्छी बात यह है कि इसको ट्रीट किया जा सकता है। टीबी एक ट्रीटेबल और क्योरेबल डिजीज़ है, इसको सही किया जा सकता है। दूसरा क्वेश्चन आता है ये बीमारी फैलती कैसे है, तो यहाँ पर ये पर्सन टू पर्सन फैलती है, एयर से भी मतलब हवा से भी फैल सकती है। मतलब मान लो एक व्यक्ति, एक पर्सन ये है जो टीबी से इन्फेक्टेड है, ठीक है, अब इसको यहाँ पर आ, मतलब इसका लंग जो है टीबी से इन्फेक्टेड है, कफ से इन्फेक्टेड है, तो ये क्या करेगा, अगर छींक देता है कहीं पर या फिर थूक देता है तो उस जहाँ पर इसने छींका उस हवा के कांटेक्ट में कोई दूसरा व्यक्ति आता है तो उसको भी यहाँ पर ये टीबी वाली बीमारी हो सकती है, क्योंकि जो टीबी के जर्म्स हैं वो एयर के अंदर सस्पेंड हो जाएंगे और वो जो जर्म्स है वो इस पर्टिकुलर व्यक्ति के अंदर एंटर हो सकते हैं। ओके, सिम्टम्स की बात करें तो लक्षण इसके बहुत सारे देखने को मिलेंगे। देखो यहाँ पर कफ होता है, कफ के साथ साथ यहाँ पर ब्लड भी आने लगता है समटाइम्स। उसके बाद यहाँ पे बात करें चेस्ट में पेन होना, ठीक है, एक तरीके से सीने में दर्द होना, प्लस कमजोरी ऑब्वियसली होगी ही, वेट लॉस देखने को मिलता है, फीवर, और फिर उसके बाद रात में काफ़ी हद तक पसीना भी आता है। तो ये कुछ लक्षण हैं, सिम्टम्स हैं इस टीबी के, इसके बारे में ध्यान रख सकते हो। बात करें दुनिया भर में टीबी का इंपैक्ट क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो इंपैक्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि कोई भी डिजीज़ आता है तो इसके रिगार्डिंग अगर कोई डिजीज़ के रिगार्डिंग ऐसे में टॉपिक आता है तो डेफिनेटली आप फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन को यहाँ पर कोट कर सकते हो। साथ ही साथ आ, कोई मेंस में आंसर राइटिंग आती है तो यहाँ पर ऐसे इन्फॉर्मेशन के साथ स्टार्ट कर सकते हो, एक आपके पास फैक्ट तैयार होगा। अगर बात करें साल 2019 के अंदर 87% नए टीबी के केसेस यहाँ पर देखने को मिले हैं और लगभग 30 टीबी हाई कंट्रीज देखने को मिलेंगे, मतलब कि ऐसी कंट्रीज़ जहाँ पर टीबी का सबसे ज़्यादा बर्डन देखने को मिलेगा। और आज के टाइम पर आठ कंट्रीज़ तो ऐसी हैं जहाँ पर टीबी के सबसे ज़्यादा केसेस है। वो आठ कंट्रीज़ कौन कौन सी हैं? India, Indonesia, China, Philippines, Pakistan, Nigeria, Bangladesh, South Africa, ये कंट्रीज़ आपको देखने को मिलेंगी। इंडिया की बात करें तो इंडिया के अंदर लगभग 1.8 मिलियन टीबी के केसेस देखने को मिलेंगे जनवरी से दिसंबर के बीच में। और यहाँ पर आप कह सकते हो लगातार इंक्रीज हो रहा है, 1.8 मिलियन से 2.4 मिलियन हो चुके हैं और यहाँ पर ये और भी ज़्यादा बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। अगर प्रॉपरली डायग्नोज किया जाए तो ये नंबर और ज़्यादा बढ़ते हुए नजर आएंगे। दूसरा क्वेश्चन ये आता है, क्या सरकार कोई स्टेप नहीं उठा रही है, क्या दुनिया कोई स्टेप नहीं उठा रही है टीबी को कम करने के लिए? बिल्कुल, बहुत सारे इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं। अगर हम बात करें दुनिया भर में, तो दुनिया भर में कौन कौन से इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं, तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने लॉन्च किया है जॉइंट इनिशिएटिव जिसका नाम है find treat all end TB. मतलब टीबी को खत्म करने का यहाँ पर एक तरीके से एक इनिशिएटिव लिया गया है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। और उसके बाद आप कह सकते हो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के साथ साथ अब बात करते हैं इंडिया क्या कर रहा है, तो इंडिया ने भी बहुत सारे एफर्ट्स लगाए। देखो हर बार क्वेश्चन जब आप लोग मेंस के क्वेश्चन पेपर एनालाइज करोगे, देखो क्वेश्चन पेपर आएंगे तो मैं वहाँ पर उनका एनालिसिस भी लेकर आऊँगा। तो देखो बहुत सारे क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं, क्वेश्चन के साथ साथ गवर्नमेंट इनिशिएटिव भी बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं कि सरकार ने क्या इनिशिएटिव लिया है इसके रिगार्डिंग, सरकार के क्या क्या इनिशिएटिव हैं इस पर्टिकुलर स्कीम के रिगार्डिंग। तो इस टाइप के क्वेश्चन बहुत होते हैं। तो इंडिया का क्या एफर्ट रहा है, तो अगर हम बात करें national strategic plan for tuberculosis elimination 2017 and 2025, ये आप देख पाओगे एक पहला यहाँ पर एफर्ट ये है, इंडिया यहाँ पर पूरी कोशिश कर रहा है कि टीबी के जो केसेस हैं इनको हम लोग कम कर सकें। उसके बाद है निक्षय इकोसिस्टम, देन उसके बाद निक्षय पोषण योजना, देन उसके बाद टीबी हारेगा देश जीतेगा कैंपेन। ये सारे आपको कैंपेन्स या इनिशिएटिव देखने को मिलेंगे जो कि भारत सरकार के द्वारा उठाए जा रहे हैं। आई होप आपको आर्टिकल क्लियर हो चुका है। तो इस प्रकार से आर्टिकल कवर करना है, ये हमने करंट इशू को डिस्कस किया, प्लस उसके बाद हमने स्टैटिक पोर्शन को भी कवर कर लिया है, तो मतलब आर्टिकल कंप्लीट हुआ। अब बात करेंगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, और क्या है हमारे लिए इंपॉर्टेंट, ये देख पाओगे एक छोटा सा आर्टिकल चर्चा में आ चुका है, एनवायरमेंट, जीएस पेपर थ्री एनवायरमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। बात करी गई है मुदुमलाई टाइगर के बारे में। अब यहाँ पर मुदुमलाई टाइगर रिजर्व के बारे में भी चर्चा होगी ऑब्वियसली। अब यहाँ पर ये जो टाइगर है बेसिकली इसको पकड़ा गया है बाईस दिन के ऑपरेशन के बाद, और ये टाइगर ने आप कह सकते हो जो मुदुमलाई टाइगर है इस टाइगर को नाम दिया गया है, इसका निकनेम दिया गया है एम डी टी टू थ्री। क्या M D two T three यहाँ पर इसको नाम दिया गया है। और बोला गया कि देखो लगभग अभी दो लोगों की जान गई है, दो लोगों की जान जाने का पीछे का रीज़न ये टाइगर देखने को मिलेगा, इसकी वजह से ये जान गई है। अभी फ़िलहाल इस टाइगर को पकड़ लिया गया। कहाँ पर पकड़ा गया है, देखो एक रोड है, रोड का नाम यहाँ पर देखे दिया गया है, जो चीज़ें आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। तो थर्सडे नाइट में इसको पकड़ा गया। अब क्वेश्चन यह है कि इसको कहाँ पे ले जाया जाए, तो यहाँ पर जो ऑफिशियल्स हैं उनका कहना यह है कि देखो इसको कहीं ना कहीं ज़ू में रखा जा सकता है, जो मैसूर ज़ू है वहाँ पर रखा जा सकता है, या फिर चेन्नई के अंदर ज़ू में ले जाया जा सकता है, ऐसा यहाँ पर बताया गया है।
ओके, हालांकि यहाँ पर जो टाइगर को पकड़ा गया इसके ऊपर भी मतलब काफ़ी हद तक इंजर्ड था ये टाइगर, घायल था, क्योंकि बोला यह जा रहा है कि इसकी लड़ाई दूसरे टाइगर से हुई है, इस वजह से इंजर्ड वगैरह देखने को मिला है। ये सब आपको इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन नहीं देखने को मिलेगी, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या है। तो एग्जाम के लिए आपने एक वर्ड सुन लिया होगा, Mudumalai tiger reserve, tiger reserve, biodiversity, और ये एक तरीके से आपके और भी बहुत सारे नेशनल पार्क्स, इस टाइप के क्वेश्चन भी हर साल पूछे जाते हैं। स्पीशीज़ के रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इकोलॉजी का पोर्शन हमेशा बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट रहा है यूपीएससी के लिए। रिसेंट ईयर्स के अंदर तो हमने देखा है इकोलॉजी काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट रहा है। अब बात करेंगे मुदुमलाई टाइगर रिजर्व के बारे में। तो article GS paper one physical geography, forest resources के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, साथ ही साथ जीएस पेपर थ्री कंजर्वेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट निकल कर आएगा। मुदुमलाई टाइगर रिजर्व कहाँ पे लोकेटेड है? तो ये लोकेटेड है नीलगिरिस डिस्ट्रिक्ट ऑफ तमिलनाडु। तमिलनाडु के अंदर ये लोकेटेड आपको देखने को मिल पाएगा, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पर ट्राई जंक्शन तीन एरियाज को यहाँ पर ये शेयर करता है, जैसे कि कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु को देखने को मिलेगा। उसके बाद मैंने आपको बताया इसका एक कहाँ पे लोकेटेड है, नीलगिरिस डिस्ट्रिक्ट के अंदर लोकेटेड है। साथ ही साथ ये जो मुदुमलाई टाइगर रिजर्व है ये नीलगिरिस बायोस्फीयर रिजर्व का ही एक छोटा सा पार्ट है और Nilgiris biosphere reserve first biosphere reserve है भारत का, ये आप लोग को ध्यान रखना है। उसके बाद आप कह सकते हो कि केरला के अंदर एक सेंचुरी है, प्लस कर्नाटका के अंदर एक नेशनल पार्क है। इन सबको यहाँ पर इनका ट्राई जंक्शन एरिया के अंदर ये आपको मुदुमलाई टाइगर रिजर्व देखने को मिलेगा। अभी यहाँ पर खास इंपॉर्टेंट चीज़ पर आते हैं। देखो ये जो नाम है ना इसका मुदुमलाई, इसका मतलब है एंशिएंट हिल एज, पुराने ज़माने का हिल रेंज यहाँ पर ये नाम दिया गया है। और लगभग यहाँ पर बोला गया काफ़ी पुराना आपको ये देखने को मिलेगा मुदुमलाई टाइगर रिजर्व। यहाँ पर बहुत सारे अलग से भी पेड़ पौधे, अलग से बहुत सारे अलग से जानवर पाए जाते हैं। अगर हम बात करें पेड़ पौधों की, फ्लोरा की बात करें तो लंबी लंबी घासें हैं यहाँ पर, ठीक है, जिनको एलिफेंट ग्रास बोला जाता है। उसके बाद यहाँ पर बैम्बूज आपको देखने को मिलेंगे, अलग अलग वैरायटीज़ के बैम्बूज हैं, प्लस उसके बाद अलग अलग स्पीशी आपको टीक, रोजवुड, इस प्रकार की अलग अलग टिम्बर स्पीशी भी देखने को मिल पाएगी। अब बात करें फौना की, जानवर कौन कौन से मिलते हैं, तो टाइगर तो मिलेगा, साथ ही साथ यहाँ पर टाइगर के साथ साथ एशियन एलिफेंट्स भी काफ़ी हद तक देखने को मिलते हैं। प्लस और भी बहुत सारी स्पीशीज़ हैं यहाँ पर, जैसे Indian gaur, spotted deer, common langur, Malabar giant squirrel, wild dog, jungle cat, इस प्रकार के और भी जानवर देखने को मिलते हैं। इन जानवर के अलावा यहाँ पर बर्ड्स भी पाई जाती हैं। रिजर्व के अंदर लगभग दो सौ से साठ, दो सौ साठ से ज़्यादा अलग अलग प्रजातियाँ हैं बर्ड्स की, तो एक इंपॉर्टेंट यहाँ पर क्राइटेरिया बर्ड का भी है, तो इसके बारे में ध्यान रखना है। एट परसेंट जो बर्ड स्पीशी हैं वो इंडिया के अंदर जो जितनी भी पाई जाती हैं वो सब मुदुमलाई के अंदर देखने को मिलती हैं। इसके अंदर बहुत ज़्यादा शानदार बर्ड जैसे कि Malabar grey hornbill, Malabar pied hornbill, ये लाफिंग थ्रश, तो यहाँ पर आपको अलग अलग बर्ड्स देखने को मिलेंगी जो कि यूनिक बर्ड्स भी हैं, वो सब आपको मुदुमलाई टाइगर रिजर्व के अंदर देखने को मिल जाएंगी। अब हमने बात करी है टाइगर रिजर्व तमिलनाडु के अंदर है, और इस टाइगर रिजर्व के अलावा और कौन कौन से टाइगर रिजर्व है तमिलनाडु में, तो important most famous tiger reserve आपको देखने को मिलेंगे अनामलाई टाइगर रिजर्व, उसके बाद कलक्कड़, मुंदुथुराई टाइगर रिजर्व, देन उसके बाद सत्यामंगलम टाइगर रिजर्व, ये आपको देखने को मिलेगा। साथ ही साथ मुदुमलाई आपको पता ही है। अब आपसे यहाँ पर एक क्वेश्चन मैं पूछना चाहूँगा, क्वेश्चन आप लोगों को मालूम होगा, इसका आंसर भी हाल ही में मैंने आपको इसका आंसर भी बताया था और पता भी होना चाहिए। देखो आज के टाइम पर भारत के अंदर टोटल टाइगर रिजर्व्स कितने हैं और रिसेंटली अभी एक टाइगर रिजर्व ऐड किया गया है, वो कहाँ पर ऐड किया गया है, प्लस यहाँ पर मतलब आप कह सकते हो दो एरियाज़ को कंबाइन करके वो बना है। अब वो दो चीज़ें कौन कौन सी नीचे कमेंट सेक्शन में आप उसका आंसर भी दे सकते हो। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। हाँ, एक छोटा सा आर्टिकल यहाँ पर भी है। आपको मालूम होगा बांग्लादेश के अंदर काफ़ी हद तक एक तरीके से वायलेंस देखने को मिला दुर्गा पूजा को लेकर। आपको मालूम होगा दुर्गा पूजा में क्या होता है, पंडाल सजाए जाते हैं, ठीक है। अब उस पंडाल के ऊपर काफ़ी हद तक अटैक हुए हैं बांग्लादेश के अंदर, ये हम लोगों ने देखा है। और उसके बाद जो बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर हैं शेख हसीना, ठीक है, इन्होंने यहाँ पर बोल दिया कि जो इनकी सरकार है वो डेफिनेटली एक जस्टिस देगी। साथ ही साथ जो भी वायलेंस हुआ है इसके पीछे जो भी यहाँ पर लोगों का हाथ है उनके खिलाफ यहाँ पर स्टेप्स उठाए जाएंगे। ये वायलेंस कहाँ पर हुआ है? बांग्लादेश के कोमिला डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये देखने को मिला है। तो जहाँ पर भी ये मतलब जिसकी वजह से भी हुआ है उसके रिगार्डिंग स्टेप उठाया जाएगा, ये यहाँ पे बताया गया है। एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन आप लोग इसके बारे में ध्यान रख सकते हो। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ और नोट डाउन करने वाली है जो कि मैं अलग से मेंशन करूँगा। बांग्लादेश के अंदर आप देख पाओगे जो हिंदू कम्युनिटी है वो रेगुलरली कम होती हुई नजर आ रही है। रेगुलरली यहाँ पर हिंदूज बहुत ज़्यादा कम होते हुए नजर आ रहे हैं। अब जितने बचे कुचे हिंदूज हैं वहाँ पर उनको भी एक तरीके से आप देख पाओगे इस प्रकार के इंसिडेंट्स के थ्रू बाहर आए निकाला जा रहा है, मतलब बाहर के निकाला जा रहा है, मतलब हिंदूज वहाँ पर रुक ही नहीं पा रहे हैं। और आप देख पाओगे रिसेंटली ईयर्स का डेटा आप देख देख सकते हो, डेटा मैं लगाना भूल गया हूँ, कोई बात नहीं, आप यहाँ पर सर्च कर सकते हो या फिर उसका डेटा मैं आपको पब्लिश कर दूंगा, टेलीग्राम पर डाल दूंगा। वो ग्राफ आप लोग देखना, वो बांग्लादेश का ऑफिशियल ग्राफ है जहाँ पर लगभग यहाँ पर हिंदू कम्युनिटी रेगुलरली वहाँ पर डिक्रीज होती हुई नजर आएगी, ठीक है। ये आप लोग इसके बारे में एक आइडिया रख सकते हो। आगे बढ़ेंगे इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। नाउ यहाँ पे आता है एक और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल। अब यहाँ पर देख पाओगे हमारे प्राइम मिनिस्टर ने स्टेटमेंट दिया है कि अभी यहाँ पर हमारा पूरा मकसद यह है कि इंडिया को हम लोग एक मिलिट्री पावर के अंदर ज़्यादा और ज़्यादा स्ट्रेंथन कर सकें, मिलिट्री पावर में इंडिया को और ज़्यादा आगे बढ़ा सकें। वो कैसे होगा? आपको मालूम होगा एक आर्टिकल के बारे में चर्चा पिछले डेढ़ महीने पहले से हो रही है। मैं दो बार उसके बारे में डिस्कशन कर चुका हूँ, नोट्स भी आपको सेंड कर चुका हूँ, मैं अभी आपको उसके बारे में समझाने वाला हूँ, समझाऊंगा वैसे ही आपको याद आ जाएगा। Article GS paper three defence and security के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। देखो यहाँ पर क्या चर्चा हो रही है, आपको मालूम होगा हाल ही में ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड के बारे में काफ़ी हद तक डिस्कशन हुआ। अब याद आ गया होगा हमने कितना ज़्यादा डिटेल में चर्चा की थी। जो ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड है इसको एक तरीके से लगभग इकतालीस जो फैक्ट्रीज हैं, इन इकतालीस फैक्ट्रीज को ख़त्म करके लगभग यहाँ पर आप कह सकते हो सिर्फ और सिर्फ सात डी डी पी एस यूज़ में कन्वर्ट किया जाएगा, मतलब कि डिफेंस पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग में लाया जाएगा। अब जो मिलिट्री पावर है वो हमारी काफ़ी अच्छे से वर्क करेगी, ये यहाँ पर काफ़ी हद तक चर्चा में आया था। एक एक करके सारी चीज़ें कर, क्लियर करेंगे। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड क्या है, क्या रोल था, इसको क्यों कन्वर्ट किया गया, सब कुछ यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ध्यान से सुनते रहना।
अब यहाँ पर आपको मालूम होगा हमारे प्राइम मिनिस्टर का एक विजन है आत्मनिर्भर भारत। अब इस विजन के अंडर में हमारा गोल एक ये भी है कि हम इंडिया को एक मिलिट्री पावर बना सकें दुनिया भर में, इंडिया के अंदर जो भी डिफेंस इंडस्ट्रीज़ है उनकी पावर को और ज़्यादा डेवलप कर सकें। उसी के बेसिस पर हाल ही में क्या हुआ था, जो ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड है, लगभग यहाँ पर बहुत सारी जो फैक्ट्रीज़ हैं, इकतालीस ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज़ है जो कि क्या करती थी, डिफेंस सिस्टम के अंदर जो भी इक्विपमेंट इक्विपमेंट्स होते हैं उनका प्रोडक्शन करती थी। जो भी गन्स, आर्टिलरीज जो भी बनाना होता था वो सब यहाँ पर यह ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बना बनाया करती थी। अब इन ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज, लगभग जो इकतालीस फैक्ट्रीज थी, इन इकतालीस फैक्ट्रीज को डिसॉल्व कर कर यहाँ पर लगभग सात नई फैक्ट्रीज बनाई जा रही थी। आप कह सकते हो सात अलग से इनको कन्वर्ट किया जा रहा था, सात अलग डिफेंस पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के अंदर। इन इकतालीस को ख़त्म करके इनको सात में कन्वर्ट किया जा रहा था। तो ये यहाँ पर एक बहुत बड़ा स्टेप बताया जा रहा है भारत सरकार के द्वारा। और इससे क्या होगा, जो हमारा मिलिट्री स्ट्रेंथ है वो काफ़ी हद तक बढ़ेगा, क्योंकि हम लोग प्रॉपरली अपने डिफेंस सेक्टर के ऊपर फोकस कर पाएंगे, क्योंकि अभी तक सही से फोकस नहीं हो पा रहा था। साथ ही साथ क्या होगा, हम लोग डिफेंस इक्विपमेंट्स और भी ज़्यादा बना पाएंगे और इससे क्या होगा, जो हमारा डिफेंस एक्सपोर्ट है वो पिछले सालों के अंदर बढ़ा है और आने वाले टाइम पर भी बढ़ता हुआ नजर आएगा। पिछले पाँच सालों के अंदर जो हमारा डिफेंस सेक्टर है, डिफेंस एक्सपोर्ट है, वो 325% से इंक्रीज हुआ है। मतलब कि हमने अपने डिफेंस इक्विपमेंट दूसरी कंट्रीज़ को बेचे हैं और आने वाले टाइम पर भी हम लोग ऐसे ही बेचते रहेंगे और अपना नाम डिफेंस सेक्टर के अंदर भी काफ़ी हद तक उठाने वाले हैं। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप आपको देखने को मिल पाएगा। ठीक है, अब मैं, मैं आपको कुछ छोटी-छोटी इन्फॉर्मेशन बताता हूँ, ठीक है, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए और काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट है, उसको हम लोग थोड़ा सा समझेंगे, क्योंकि इस आर्टिकल में जो भी चीज़ें इंपॉर्टेंट थी मैंने आप लोगों को एक मतलब सिंपल शब्दों में बता दिया है। आपको मालूम होगा एक आर्टिकल हाल ही में चर्चा में था, उस आर्टिकल की हेडिंग थी corporatisation of ordnance factory board, यानी जो ये ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड है इनको कॉर्पोरेटाइज किया जा रहा था, यानी कि आप कह सकते हो जैसे कि आ, मतलब ओनरशिप तो गवर्नमेंट के पास ही रहती, लेकिन यहाँ पर जो ये बोर्ड्स हो गए, ये जो फैक्ट्रीज हो गई, ये एक तरीके से प्राइवेट तरीके से काम करती। ठीक है, article GS paper two plus GS paper three दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। हाल ही में यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव करा था यह प्लान कि हम लोग ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड को कॉर्पोरेटाइज कर देंगे। कॉर्पोरेटाइज करने के बाद इनको हम लोग सात नई डिफेंस पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के अंदर डिसॉल्व कर देंगे, मतलब कि आप कह सकते हो सात नई डिफेंस पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग बना देंगे। जैसा मैंने आपको बताया ये इकतालीस फैक्ट्रीज हुआ करती थी, इनको अभी यहाँ पर यह स्टेप उठाया जा रहा है और हमारे प्राइम मिनिस्टर ने फॉर्मली लॉन्च भी कर दिया है कि अब यहाँ पर हमारे पास हुआ करेंगी सात डिफेंस पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, ना कि ये इकतालीस फैक्ट्रीज हुआ करेंगी। ठीक है, हंड्रेड परसेंट ओनरशिप यहाँ पर सरकार के पास ही रहेगी, लेकिन काम जो है प्राइवेट की तरीके से होगा, ऐसा यहाँ पर मेंशन करा गया है, आपको इसके बारे में मालूम होना चाहिए। अब बात करते हैं कि ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड एग्जैक्टली क्या है। तो ये एक अम्ब्रेला बॉडी है, अम्ब्रेला मतलब एक बहुत बड़ी आपको बॉडी देखने को मिलेगी जो कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर में आती है और इसका मेन काम आपको वही देखने को मिलेगा जो भी हमारे डिफेंस इक्विपमेंट्स होते हैं उनका प्रोडक्शन करती है। पहली ऑर्डिनेंस फैक्ट्री मैंने आपको बताया इकतालीस फैक्ट्री थी ये, पहली जो फैक्ट्री है इसको बनाया गया था 1712, मतलब आप समझ सकते हो 300 साल पहले यहाँ पर पहली फैक्ट्री को लगाया था डच कंपनी के द्वारा as a gun powder factory. और गन पाउडर फैक्ट्री के रिगार्डिंग क्वेश्चन यूपीएससी पहले भी पूछ चुका है, मैं कल आपको क्वेश्चन दिखाता हूँ प्रीलिम्स का।
ठीक है, तो गन पाउडर फैक्ट्री यहाँ पर एक तरीके से बनाया गया था, तो आपको ध्यान रखना है वेस्ट बंगाल के अंदर ये सबसे पहली बार फैक्ट्री को सेटअप किया गया था। नाउ अब हम बात करते हैं इसके अंदर इकतालीस फैक्ट्री से मैंने आपको बताया, इकतालीस फैक्ट्रीज के साथ नौ ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स, तीन रीजनल मार्केट सेंटर्स, ये सारी चीज़ें हुआ करती थी। इसका हेडक्वार्टर कोलकाता में है। नाउ अब इनको डिसॉल्व करके सात नए डी पी एस यूज़ में कन्वर्ट किया जा रहा है, ये आप लोगों को मालूम चल गया है, मैंने आपको समझा दिया। अब ये जो जितनी भी ऑर्डिनेंस फैक्ट्री थी, इनका मेन काम क्या था? इनका मेन काम यही था वेपन्स वगैरह को बनाना, ये मेन काम था, वेपन्स का प्रोडक्शन करना। वेपन्स जैसे कि मिलिट्री ग्रेड आर्म्स हो गए, एमुनिशन हो गए, एक्सप्लोसिव हो गए, ठीक है, जो भी विस्फोटक चीज़ें हैं, मिसाइल सिस्टम हो गया, मिलिट्री व्हीकल हो गए, आर्मर्ड व्हीकल हो गए, पैराशूट, सपोर्ट इक्विपमेंट, ये जितनी भी चीज़ें हैं वो सबका प्रोडक्शन यहाँ पर हुआ करता था। अब यहाँ पर जो सात डी पी एस यूज़ होंगे उनमें ये प्रोडक्शन होगा। रीजंस क्या है कॉर्पोरेटाइजेशन का? रीज़न सबसे पहला यही है कि अभी तक यहाँ पे जो इकतालीस फैक्ट्रीज थी इनका परफॉर्मेंस बहुत बेकार था, ये परफॉर्म अच्छे से कर नहीं पा रही थी। अब यहाँ पर हम लोग कम हमारे पास सामान रहेगा, सात डी पी एस यूज़ रहेंगे और इन पे हम लोग अच्छे से फोकस कर पाएंगे और इनके ऊपर हम लोग फोकस करने के बाद अपने कंट्री को एक तरीके से डिफेंस सेक्टर में उठा पाएंगे। ये आप यहाँ पर कुछ चीज़ें देख सकते हो। आई होप आपको एक एक चीज़ क्लियर हो चुकी है क्या क्या होने वाला है। प्लस ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के बारे में यहाँ पर समझाएगा वापस से, नया स्ट्रक्चर कैसे हेल्प करेगा, क्या है ये नया स्ट्रक्चर मैंने आप लोगों को समझा दिया है, क्या क्या होगा, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड क्या, ये भी मैंने आपको बता दिया। ये सात नए डी पी एस यूज़ में बनेगा, सात नए डी पी एस यू का नाम क्या है, मतलब सात जो नई कंपनीज हैं उनका नाम क्या क्या है, ये सात कंपनीज का नाम आपको यहाँ पर ये देखने को मिल जाएगा। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है। आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल में बात हो रही है जो हमारे फॉर्मर चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं, इन्होंने एक तरीके से अपने सिक्योरिटी कंसर्न दिए हैं ई वोटिंग को लेकर। अब मुद्दा क्या है, देखो मैं टू द पॉइंट बात करूंगा इस आर्टिकल में, ज़्यादा हम लोग टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, ज़्यादा कुछ खास नहीं है ज़्यादा। यहाँ पर देखो चर्चा इसी बात की हो रही है जो तेलंगाना है, तेलंगाना ने क्या करा हाल ही में अपना यहाँ पर जो इनका स्टेट इलेक्शन कमीशन है, तेलंगाना का स्टेट इलेक्शन कमीशन ने बोला कि हम लोग अपना ई जो ई वोटिंग की तरफ आएंगे। इन्होंने यहाँ पर लॉन्च करा कि हम लोग मोबाइल के थ्रू वोटिंग करवा सकते हैं, मतलब मोबाइल फ़ोन के थ्रू वोटिंग हो सकती है, इंटरनेट इंटरनेट बेस्ड वोटिंग हो सकती है, मतलब आप इंटरनेट के माध्यम से घर बैठे बैठे वोटिंग कर सकते हो। ऐसा यहाँ पर तेलंगाना ये सिस्टम ला रहा है। अब इस चीज़ का कंसर्न दिखाया है कि देखो यहाँ पर जो हमारे फॉर्मर चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं, नाम है ओपी रावत साहब, इनका कहना यह है कि ये चीज़ें कहीं ना कहीं बेकार रहेंगी, क्योंकि हमने देखा कि जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है, ईवीएम मशीन, ईवीएम मशीन अपने आप में आप देख पाओगे सेवनटीन्थ सेंचुरी बेस्ड मशीन है, इतनी पुरानी ज़्यादा इतनी पुरानी मशीन आप देखने को मिलेगी। आज के टाइम पर भी इस मशीन के लीगल डिस्प्यूट्स देखने को मिल जाते हैं बहुत बार, हर साल इनफैक्ट जब भी इलेक्शन होगा ईवीएम मशीन को लेकर बहुत सारे डिस्प्यूट्स देखने को मिलते हैं। ठीक है, टेक्नोलॉजी, जबकि यहाँ पर टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा सिंपल है, ट्रस्टेबल है, लेकिन फिर भी बहुत सारे डिस्प्यूट्स होते हैं। क्या आप समझ सकते हो आप ऑनलाइन वोटिंग करवाओगे, इंटरनेट बेस्ड वोटिंग करवाओगे और इसमें कोई डिस्प्यूट नहीं होगा?
आने वाले टाइम पर इसकी और ज़्यादा क्रिटिसिज्म देखने को मिलेगा। ऐसा यहाँ पर हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर बोल रहे हैं कि देखो ये बिल्कुल भी जो internet based system of voting होगी ना, ये आप एक्सेप्ट ही नहीं कर पाओगे और मतलब लोग नहीं एक्सेप्ट कर पाएंगे। इससे काफ़ी हद तक फ्रॉडनेस वगैरह भी देखने को मिल पाएगी। स्मार्टफोन बेस्ड एक्सपेरिमेंट काफ़ी हद तक खतरनाक रहने वाला है आने वाले टाइम पर, जो कि तेलंगाना का स्टेट इलेक्शन कमीशन कह रहा है कि हम लोग यहाँ पर स्मार्टफोन बेस्ड जो एक्सपेरिमेंट है ये करेंगे 20 अक्टूबर को। तो देखते हैं आने वाले टाइम पर क्या होता है। चर्चा में डेफिनेटली आर्टिकल आएगा, लेकिन अभी के लिए छोटी सी इन्फॉर्मेशन है जिसके बारे में आप ध्यान रख सकते हो। जो हमारे फॉर्मर चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, इनका कहना यह है कि तेलंगाना सही नहीं कर रहा है, एग्जैक्टली आप ये कह सकते हो। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, और क्या है हमारे इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल नेक्स्ट पेज पर, और पेज नंबर 9 है ये। यहाँ पर आपको मालूम होगा कल बहुत ज़्यादा चर्चा हुई है ग्लोबल हंगर इंडेक्स के बारे में। ग्लोबल हंगर इंडेक्स की रिपोर्ट आ चुकी है और इंडिया की रैंक पहले के मुताबिक और ज़्यादा गिर चुकी है। इंडिया के अंदर भुखमरी की सिचुएशन और ज़्यादा ख़राब हो चुकी है, ऐसा आप लोग सीधा सीधा कह सकते हो। ग्लोबल हंगर इंडेक्स के अंदर भारत की जो रैंक है अब की बार 100 रैंक को क्रॉस कर चुका है भारत, ये आप देख पाओगे। अब की बार मतलब इस इंडेक्स के अंदर टोटल 116 कंट्रीज़ थी, इन 116 कंट्रीज़ में से इंडिया की रैंक है 101। तो आप समझ सकते हो इंडिया कितनी ज़्यादा नीचे इस इंडेक्स के अंदर देखने को मिलेगा। दूसरा क्वेश्चन, इससे पहले वाले साल में कितनी थी? इससे पहले वाले साल में टोटल 107 कंट्रीज़ को लिया गया था इस इंडेक्स में, और इन 107 में से इंडिया की रैंक 94 थी। तो आप कह सकते हो यहाँ पर वापस से आपको 100 प्लस अब रैंक देखने को मिल जाएगी भारत की। आप कह सकते हो कि इंडिया काफ़ी बुरा परफॉर्म कर रहा है। उसके बाद हमने ये देखा कि इंडिया से आगे इस इंडेक्स के अंदर पाकिस्तान निकल चुका है, बांग्लादेश निकल चुका है, नेपाल और श्रीलंका, ये चारों कंट्रीज़ कहीं ना कहीं इंडिया से आगे की रैंकिंग रखती हैं, ये आप लोग देख पाओगे, ये यहाँ पर मेंशन किया गया। लेकिन ये हमने अभी आर्टिकल पूरा नहीं किया, इस आर्टिकल में चर्चा क्या हो रही है एग्जैक्टली अब आप सुनो। ग्लोबल हंगर इंडेक्स के बारे में हमने पढ़ा, इस इंडेक्स के अंदर भारत की रैंकिंग क्या है यह हमने पढ़ा। अब सरकार क्या कर रही है, सरकार इस इंडेक्स को नकार रही है, सरकार यहाँ पे बोल रही है इंडेक्स गलत है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है इसके अंदर, सरकार ने क्या बोला एग्जैक्टली मैं आपको समझाता हूँ। तो गवर्नमेंट ने फ्राइडे में चैलेंज किया इस पूरे के पूरे इस इंडेक्स को, ग्लोबल हंगर इंडेक्स को सरकार ने चैलेंज किया। देखो यहाँ पर कहीं ना कहीं जो डेटा है वो अनसाइंटिफिक है, यहाँ पर अच्छा मेथड इस्तेमाल नहीं किया गया, मेथड बहुत गलत है। उसको समझने से पहले आपको एक चीज़ और समझना होगा, एक चीज़ ये समझना होगा जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स है इस रिपोर्ट को कौन लाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन करना चाहो तो कर सकते हो। इस रिपोर्ट को कौन रिलीज करता है, तो इस रिपोर्ट को रिलीज करने के पीछे आपको दो बॉडी देखने को मिलेगी, एक है कंसर्न वर्ल्ड वाइड और दूसरा है वेल्ट हंगर लाइफ। तो ये दो बॉडीज़ हैं जो कि यहाँ पर इस रिपोर्ट को पब्लिश करती हैं। और ये दो बॉडीज़ क्या करती हैं, ये दोनों भी बहुत सारे रिपोर्ट को स्टडी करती हैं। स्टडी मतलब जैसे कि एक तरीके से फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन हो गया, प्लस और भी इंपॉर्टेंट बॉडीज़ हो गया, इनके डेटा को स्टडी करने के बाद यहाँ पर डेटा पब्लिश करता है, ग्लोबल हंगर इंडेक्स बनाया जाता है। किन के द्वारा बनाया जाता है, इन दोनों बॉडी के द्वारा बनाया जाता है।
अब क्या हुआ, इन्होंने डेटा लिया है किससे, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन से। अब यहाँ पर हमारी सरकार जो इंडियन गवर्नमेंट है वो ये कह रही है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के पास ही डेटा गलत है और इनके पास ही डेटा गलत है, डेटा इनके पास ही अनसाइंटिफिक है। तो यहाँ पर इन दोनों बॉडी ने भी इन्हीं का डेटा इस्तेमाल किया है, तो ऑब्वियसली जो रैंकिंग है वो यहाँ पर इंडिया की गलत देखने को मिलेगी, ऐसा यहाँ पर इंडिया का कहना है। और इस प्रकार से इंडिया ने इस रैंकिंग को चैलेंज किया है। इस इंडेक्स के अकॉर्डिंग अगर हम देखें जो पंद्रह कंट्रीज़ हैं वो सिर्फ और सिर्फ इंडिया से बुरी हालत में देखने को मिलेंगी। मतलब लास्ट मैंने आपको बताया ना एक सौ सोलह कंट्रीज़ यहाँ पर टोटल देखने को मिलेंगी, जिसमें इंडिया की रैंकिंग एक सौ एक है। बाकी एक इंडिया के बाद लगभग पंद्रह कंट्रीज़ और है जिनकी बहुत बुरी हालत है। वो पंद्रह कंट्रीज़ कौन कौन सी हैं, एक है पपुआ न्यू गिनिया, उसके बाद अफगानिस्तान, नाइजीरिया, कॉन्गो, मोजाम्बिक और उसके बाद सीरा लियोन और तिमोर लेस्टे, हेती, लिबिया, मडागास्कर और Republic of Congo, Chad, Central African Republic, Yemen और सोमालिया। ये सारी कंट्रीज़ आपको देखने को मिलेंगी। इनकी रैंकिंग आपको इंडिया के बाद सब देखने को मिलेगी। लेकिन इंडिया यहाँ पर और भी कंट्रीज से पीछे नहीं रह सकता। इंडिया की मतलब इंडिया का कहना यह है अपनी नेबरिंग कंट्रीज से तो डेफिनेटली पीछे नहीं रह सकता, क्योंकि पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका की रैंक देखोगे आप तो इनकी रैंक काफ़ी ज़्यादा आगे आपको देखने को मिलेगी। लेकिन गवर्नमेंट ने साथ साथ वो बोला कि देखो यहाँ पर ये जो इंडेक्स है इसके अंदर गड़बड़ी है। गड़बड़ी क्या है, आपने फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट को इस्तेमाल किया है और फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के पास ही रिपोर्ट यहाँ पर गलत है, इनके पास यहाँ पर अनसाइंटिफिक डेटा देखने को मिल पाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर आपने जो डेटा पब्लिश किया है वो भी गलत ही है। इंडिया की रैंक काफ़ी अच्छी निकल कर आएगी अगर हम इसको कंपेयर करें, अगर सही मेथड में इसको यूज़ किया जाता तो ऐसा आपको इंडिया का यह स्टेटमेंट देखने को मिलेगा। ठीक है, अगर हम बात करें, देखो ऑब्वियसली अगर ऐसा देखने देखने को मिलेगा कि इंडिया के अंदर रैंकिंग तो बुरी है प्लस हालत भी बुरी है, मतलब भुखमरी वाली सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगी। इंडिया के अंदर अंडर नॉरिशमेंट बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। अंडर नॉरिशमेंट डेटा को यहाँ पर लिया गया है और अंडर नॉरिशमेंट का डेटा ही यहाँ पर प्रोवाइड किया गया किसके द्वारा, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। अंडर नॉरिशमेंट ही मेन फोकस रखा गया इस इंडेक्स के अंदर और यही डेटा एफ ए ओ ने दिया है और एफ ए ओ के पास ही क्लियर डेटा इंडिया का है ही नहीं अंडर नॉरिशमेंट को लेकर, ऐसा यहाँ पर भारत सरकार बोल रहा है। अब देखो आ, मतलब अंडर नॉरिशमेंट की सिचुएशन ऑब्वियसली यहाँ पर इंडिया के अंदर काफ़ी हद तक ख़राब आपको देखने को मिलेगी। बहुत सारे लोग यहाँ पर अंडर नॉरिश देखने को मिलेंगे। अंडर नॉरिश मतलब उनको एक पोषण भरपूर खाना नहीं मिल पा रहा है, उनको ऐसा खाना जिसमें मल्टी विटामिन मिनरल्स हो, ठीक है, और भी बहुत सारी चीज़ें मिल जाती हैं बॉडी के अंदर जिससे बॉडी के ओवरऑल ग्रोथ देखने को मिलती है, वो वैसा खाना नहीं मिल पा रहा भारत के अंदर, ये आप सीधा सीधा कह सकते हो। तो ये यहाँ पर देखने को मिला है। देखते हैं आगे क्या होता है। भारत सरकार ने अभी फिलहाल इसको एक तरीके से चैलेंज किया है, आने वाले टाइम पर देखेंगे एग्जैक्टली क्या निकल कर आता है। आने वाले टाइम पर ये आर्टिकल एडिटोरियल में कवर हो सकता है। आते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल में चर्चा हो रही है भूटान और चाइना के बारे में। आर्टिकल जीएस पेपर टू इंटरनेशनल रिलेशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। ज़्यादा कुछ है नहीं यहाँ पर। बात करी गई है भूटान और चाइना ने मिलकर साइन किया है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, और ये जो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है ये बाउंड्री टॉक्स को लेकर किया गया है। देखो इस टॉक को ना, मतलब इस अंडरस्टैंडिंग को क्लियरली इन्होंने मेंशन नहीं किया, क्लियरली रिवील भी नहीं किया है, लेकिन क्या क्या बातचीत हुई एग्जैक्टली मैं आपको समझा देता हूँ। तो यहाँ पर ये जो दोनों कंट्रीज़ का डिस्प्यूट है, भूटान और चाइना के बीच में डिस्प्यूट नहीं है क्या? बहुत लंबे समय से डिस्प्यूट है, बॉर्डर डिस्प्यूट है। इनफैक्ट बहुत लंबा चौड़ा बॉर्डर साझा करते हैं भूटान और चाइना, तो दोनों के बीच में बॉर्डर डिस्प्यूट बहुत सारे देखने को मिलते हैं। तो इन बॉर्डर डिस्प्यूट्स को रिजॉल्व करने के लिए, इन बॉर्डर डिस्प्यूट को सही करने के लिए, इन विवाद को ख़त्म करने के लिए इन दोनों कंट्रीज़ ने मिलकर साइन किया है ये मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग। बस इतना सा यहाँ पर इस आर्टिकल के अंदर मेंशन है जो काम का है। उसके बाद बहुत सारी आपको पास्ट वाली चीज़ें देखने को मिलेगी, वो भी मैं आप लोग को बताता हूँ एक एक कर कर। तो बॉर्डर डिस्प्यूट को खत्म करने के लिए मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया। इस एग्रीमेंट के अंदर थ्री स्टेप बताए गए, थ्री स्टेप रोड मैप समझाया गया, लेकिन इन थ्री स्टेप को रिवील नहीं किया गया अभी तक। यहाँ पर आप लोग देख पाओगे ना ही भूटान ने रिवील किया है, ना ही चाइना ने ऑफिशियली अभी इन थ्री स्टेप को रिवील किया है। बस इतना पता है कि हाँ थ्री स्टेप यहाँ पर रोड मैप लिया गया है, लेकिन थ्री स्टेप कौन कौन सा यह अभी मेंशन नहीं हुआ है। तो आने वाले टाइम पर इसके बारे में मेंशन हम लोग को देखने को मिल सकता है। ओके, अब बात करते हैं जो रोड मैप है बेसिकली यहाँ पर भूटान और चाइना के बाउंड्री जो डिस्प्यूट है उसके अंदर काफ़ी हद तक रिजोल्यूशन लेकर आएगा। इन दोनों के बाउंड्री डिस्प्यूट खत्म होंगे ऐसा बोला जा रहा है। इनफैक्ट बाउंड्री डिस्प्यूट के अंदर आपको मालूम होगा डोकलाम स्टैंड ऑफ भी काफ़ी लंबा चौड़ा स्टैंड ऑफ देखने को मिलता है। 2017 के अंदर ये सबसे बड़ा स्टैंड ऑफ देखने को मिला। इसी प्रकार से भारत के साथ तो डिस्प्यूट है ही, इंडिया चाइना के बीच में बॉर्डर डिस्प्यूट तो हमेशा से रहता है। आपको मालूम होगा लद्दाख वाला रीजन, यहाँ डिस्प्यूट बहुत सारा है, लेकिन यहाँ पर बात किसकी हो रही है? बात हो रही है भूटान और चाइना की। तो भूटान और चाइना के बीच में भी बहुत सारे बॉर्डर डिस्प्यूट्स हैं। अब इन चीज़ों को देखते हुए मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया, थ्री स्टेप रोड मैप ये लेकर आएंगे और लेकर आएंगे साथ ही साथ यहाँ पर कहेंगे, कोशिश ये करेंगे कि दोनों कंट्रीज़ के बीच में बॉर्डर नेगोशिएशन हो, दोनों कंट्रीज़ अपने दूसरी कंट्रीज़ को अच्छे से समझें, प्लस बॉर्डर को लेकर कोई डिस्प्यूट ना हो। आपको मालूम होगा चाइना बार बार यहाँ पर बहुत सारा क्लेम करता है, बहुत सारा एरिया भूटान का भी क्लेम करता है। आपको मालूम होगा हाल ही में एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ठीक है, मुझे आ, नाम बता सकते हो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में, तो उसको भी क्लेम कर रहा था चाइना कि ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हमारी है। तो आप कह सकते हो बार बार मतलब टेरिटरी को क्लेम करने की आदत कोई नई नहीं है, बहुत पुरानी आदत है। तो इसी प्रकार के डिस्प्यूट हमेशा से देखने को मिलते हैं, उसी को लेकर यह मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग को साइन किया गया। I hope आपको आर्टिकल क्लियर हो चुका है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन नहीं है, जो थी एग्जैक्टली वो आप लोग को मालूम चल चुकी है। आगे आते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पर बात करता है fall in stubble burning incidents in Punjab and Haryana, ऐसा यहाँ पर पैनल ने बोला है। देखो एक पैनल है जिसने अपना स्टेटमेंट दिया, इन्होंने बोला कि जो स्टबल बर्निंग है, स्टबल बर्निंग की सिचुएशन आपको मालूम है क्या होती है, मतलब कि पराली को जला देना। नहीं पता है तो मैं आपको समझाऊंगा, डोंट वरी। अब यहाँ पर स्टबल बर्निंग की सिचुएशन थोड़ी सी कम हुई है, ये इंसिडेंट्स कम हुए हैं पंजाब और हरियाणा के अंदर, ऐसा यहाँ पर पैनल ने बोला है। अभी इस पिक्चर में आपको ये पूरा का पूरा आर्टिकल बहुत अच्छे से क्लियर हो जाने वाला है। यहाँ पर बताया गया देखो कौन कौन से स्टेट्स हैं जिन्होंने स्टबल बर्निंग को कंट्रोल किया है। सबसे पहली बात, 15 सितंबर से 14 अक्टूबर के बीच में यहाँ पर जो स्टबल बर्निंग है वो काफ़ी तेज़ी से कम हुई है, 69% से कम हुई है पंजाब में, 18.28% से कम हुई है हरियाणा में और 47% से कम हुई है अलग 8 एनसीआर डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर। ये आप लोग ध्यान दे सकते हो, मतलब इतनी ज़्यादा स्टबल बर्निंग कम होती हुई नजर आई है। अब जो ये स्टबल बर्निंग है ये हमने देखा कि एक काफ़ी बड़ा कंसर्न वाली सिचुएशन देखने को मिलती है, काफ़ी चिंता वाली बात देखने को मिलती है, इसका विवाद काफ़ी ज़्यादा उठता है। स्टबल बर्निंग एग्जैक्टली क्या होती है? मान लो यहाँ पर ये फसलें उगी हैं आपकी, फसल की आपने कटाई कर दी, छोटी छोटी पराली यहाँ पर बच जाती है, उसको क्या कर दिया जाता है, उसको जला दिया जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर जला देते हैं तो इसमें से बहुत सारी टॉक्सिक यानी जहरीली गैसेस निकलती है जो कि एनवायरनमेंट के साथ साथ ह्यूमन बींग्स के लिए भी अनहेल्दी देखने को मिलती हैं, ठीक है। अब इसका सोल्यूशन क्या है? तो इसका सोल्यूशन बायो डिकम्पोजर है। बायो डिकम्पोजर क्या होता है? एक कैप्सूल है जिसके हम लोग काफ़ी हद तक लिक्विड डेवलप करेंगे और उसको लिक्विड का छिड़काव कर देंगे, स्प्रे कर देंगे इस पर्टिकुलर एरिया के ऊपर, और इससे आप क्या करोगे, इस पराली को जलाने की ज़रूरत नहीं होगी। इस पराली को आप जब जलाओगे नहीं तो क्या होगा, आप इस पर ये वाला डिकम्पोजर स्प्रे कर दो, छिड़क दो और ये पराली अपना 8 से 10 दिन के अंदर डिकम्पोज हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। ये यहाँ पर सोल्यूशन लाया गया है बायो डिकम्पोजर। तो आने वाले टाइम पर लगभग 10 लाख हेक्टेयर ज़मीन पे यह छिड़का जाएगा। हरियाणा में 1 लाख हेक्टेयर पे, पंजाब में 5 लाख हेक्टेयर ज़मीन पर यहाँ पर स्प्रे करेंगे इस बायो डिकम्पोजर को। इसके बारे में आप लोगों को ध्यान देना है, छोटी सी इन्फॉर्मेशन है। देखो स्टबल बर्निंग के केसेस पहले बहुत आया करते थे। साल 2016 में लगभग 1 लाख इंसिडेंट थे स्टबल बर्निंग के पंजाब में, सिर्फ सिर्फ पंजाब की बात कर रहा हूँ। उसके बाद लगातार कम हुए हैं। साल 2019 में कम हो गए 50,000 हो चुके हैं। अभी यहाँ पर थोड़े से और कम हो चुके होंगे। अब फाइनली यहाँ पर इसका सोल्यूशन भी है बायो डिकम्पोजर, इसका इस्तेमाल करके हम लोग स्टबल बर्निंग को और ज़्यादा कम करते हुए नजर आएंगे। स्टबल बर्निंग अपने आप में इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारे मेंस के पर्सपेक्टिव से। आर्टिकल जीएस पेपर 2 एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, प्लस जीएस पेपर 3 के point, sorry GS paper 3 environment के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। जीएस पेपर 2 के अंदर गवर्नमेंट पॉलिसीज एंड इंटरवेंशन का टॉपिक है, वहां से आप लोग इसको रिलेट कर सकते हो। स्टबल बर्निंग क्या होती है मैंने आपको बताया, जो स्टबल पराली होती है बेसिकली उसको जलाया जाता है, ठीक है। बचा कुचा क्रॉप का सामान जो है फसल कटाई के बाद जो भी चीज़ें बची उसको जला दी जाती है, वो स्टबल बर्निंग हम लोग देखते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम बात करें कि देखो यहाँ पर होता क्या है एग्जैक्टली, यहाँ पर जो स्टबल बर्निंग के पीछे का कारण है, कारण यह है कि आपके पास प्रॉपर टेक्नोलॉजी नहीं है, ठीक है। बहुत सारे फार्मर्स जिनके पास प्रॉपर टेक्नोलॉजी नहीं देखने को मिलेगी, बहुत सारे फार्मर्स होते हैं जिनके पास अच्छा इनकम जनरेशन होता है और वो अच्छी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके आराम से यहाँ पर जो स्टबल है उसको टैकल कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पर बहुत सारे फार्मर्स इसको अच्छे से मतलब टैकल नहीं कर पाते हैं, ये आप लोग कह सकते हो। तो टेक्नोलॉजी काफ़ी हद तक ये कंसर्न देखने को मिलेगा, पुअर टेक्नोलॉजी की वजह से स्टबल बर्निंग देखने को मिलती है। उसके बाद स्टबल बर्निंग के इफेक्ट क्या है, तो देखो बहुत ज़्यादा पोल्यूशन करता है, मैंने आपको बताया, बहुत सारी जहरीली गैसेस के छोड़ता है। अगर आप खुले में ये स्टबल बर्निंग करते हो तो इससे टॉक्सिक पॉल्यूटेंट्स निकलते हैं, जैसे कि harmful gases methane, carbon monoxide, volatile organic compounds और भी यहाँ पर इस प्रकार की हार्मफुल गैसेस आपको देखने को मिलेंगी जो कि एटमॉस्फेयर को तो डैमेज करती हैं, एटमॉस्फेयर के साथ साथ ह्यूमन हेल्थ के लिए भी काफ़ी हद तक खतरनाक है, ह्यूमन हेल्थ को भी एडवर्सली अफेक्ट करती हैं। ये यहाँ पर आपको चीज़ें मेंशन देखने को मिलेंगी। I hope आपको यहाँ पर ये भी अच्छे से क्लियर हो चुका है।
आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल जो कि हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होगा, यहाँ पर आर्टिकल में चर्चा हो रही है एक नया रिसर्च सेंटर इंडियन आर्ट के लिए बनाया जा रहा है, सेटअप कर दिया गया है। कहाँ पर? ज्यूरिख म्यूजियम में। ज्यूरिख म्यूजियम यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, स्विट्जरलैंड के अंदर है, रेडबर इन ज्यूरिख। और वहाँ पर क्या करा गया है, इंडियन सेंटर, मतलब मतलब आप कह सकते हो जो रिसर्च सेंटर है इंडियन आर्ट के लिए सेटअप किया गया है। मतलब जो इंडियन आर्ट होती है, भारतीय कला होती है, उनको लेकर एक रिसर्च सेंटर बनाया गया है, उनके लेकर एक रिसर्च सेंटर सेटअप किया गया है। कहाँ पर? ज्यूरिख म्यूजियम के अंदर। उसको लेकर आर्टिकल में चर्चा हो रही है। आर्टिकल आपका जीएस पेपर वन कल्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा, प्लस जीएस पेपर टू आईआर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। म्यूजियम रेडबर्ग ये कहाँ पर बेस है? तो ये ज्यूरिख के अंदर है, स्विट्जरलैंड के अंदर। और यहाँ पर इन्होंने एस्टेब्लिश कर दिया है एक नया रिसर्च सेंटर, इन्होंने बना दिया है, एक फेलोशिप प्रोग्राम इन्होंने बना दिया है। और ये लोग, ये जो फेलोशिप प्रोग्राम होगा, रिसर्च सेंटर होगा, ये सिर्फ और सिर्फ काम करेगा इंडियन आर्ट के ऊपर, भारतीय कला है उनके ऊपर ये फोकस करने वाले हैं। ये जो सेंटर होगा जीबीएफ सेंटर, इसका मतलब यहाँ पर आप कह सकते हो स्कॉलर, क्यूरेटर, आर्टिस्ट, जो भी स्पेशल स्पेशलाइज हैं इंडियन पेंटिंग्स के अंदर, स्पेशलाइज्ड हैं भारत की कला के अंदर, तो वो सब यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, वो सब रिसर्च वगैरह कर सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा स्टेप देखने को मिलेगा भारत की पेंटिंग के अंदर। भारत की पेंटिंग को लेकर आप कह सकते हो एक बहुत बड़ा स्टेप ये उठाया गया है। और जो ये पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप है, यहाँ पर इन्होंने जो नाम लिया है ये अलग अलग जगह से लिया है। अलग अलग यहाँ पर नाम किससे लिया है? तो अलग अलग प्रोफेसर है, हिस्टोरिकल प्रोफेसर्स आपको देखने को मिलेंगे, आर्ट के प्रोफेसर, जैसे कि एक हो गए बी एन गोस्वामी, ये इंडिया से हैं, एक हो गए प्रोफेसर मिलो क्लेवलैंड बीच, ये आपको यूएस के देखने को मिलेंगे, एक है डॉक्टर एबरहार्ड फिशकर, ये स्विट्ज़रलैंड से। तो इनके बेसिस पर यहाँ पर इस रिसर्च फेलो को आगे बढ़ाया गया है। इस रिसर्च फेलो के अंदर चांस मिलेगा सबको, या आप इंगेज कर सकते हो जो जो भी आर्ट वर्क के अंदर काफ़ी हद तक अच्छे हैं, ठीक है, स्पेशलाइज्ड हैं, तो वो सब यहाँ पर इसके साथ यहाँ पर इस इसके ऊपर रिसर्च कर सकते हैं। तो ये यहाँ पर बताया गया है, ये आप आर्ट इसके बारे में, इस आर्टिकल के बारे में एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन रख सकते हो, ठीक है। इस प्रोग्राम इस प्रोग्राम का मेन काम यही है कि इंटरनेशनल लेवल पर हम लोग अपने इंडियन कल्चर को थोड़े तेज़ी से बढ़ा सकें, इंडियन कल्चर को थोड़ा सा हम लोग एक रिप्रेजेंटेशन दे सकें इंटरनेशनल लेवल पर, ये फोकस रखा गया है। उसके बाद आपको ध्यान रखना है, ये जो जीबीएफ सेंटर है इसकी पहली रिसर्च फेलो कौन है, जो कि पहला पहला व्यक्ति जो रिसर्च कर रहा है। तो जीबीएफ सेंटर ने नेम दिया है, आप कह सकते हो हैज़ नेम्ड, इन्होंने नाम किसका दिया है, सोनिका सोनी का। सोनिका सोनी एक पहली रिसर्च फेलो हैं इस रिसर्च सेंटर की। और ये सोनी जो हैं ये आर्टिस्ट हैं, आर्ट हिस्टोरियन हैं, राजस्थान से बिलोंग करती हैं, ठीक है। इनका काफ़ी बढ़िया कनेक्शन है, इंटरेस्ट इंडियन पेंटिंग्स के अंदर, तो ये पहली रिसर्च एक तरीके से फेलोअर देखने को मिलेंगी, इसके बारे में आप याद रख सकते हो। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल है, भारत ने ओपन कर दिया है फॉरेन टूरिस्ट के लिए, और मतलब ये जो ओपनिंग करी है ये काफ़ी तक देर हो चुकी है, इस ट्रैवल इंडस्ट्री ने बोला है। मतलब क्या है, देखो यहाँ पर कोई ऐसा एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट आर्टिकल नहीं है। अभी क्या हुआ, पेंडेमिक की वजह से हमने जो ट्रैवलिंग वगैरह है फॉरेन एक तरीके से जो टूरिस्टर्स हैं उनको रोक रखा था, उनके ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगा रखे थे कि कोई ट्रैवलिंग वगैरह नहीं होगी, कोई भी यहाँ पर टूरिज्म वगैरह नहीं होगा। पेंडेमिक की वजह से सब कुछ देखने को मिला था। लेकिन हुआ क्या, बहुत सारी कंट्रीज़ ने जल्दी जल्दी ओपन कर दिया, जैसे कि डोमिनिकन रिपब्लिक हो गया, मैक्सिको, मालदीव्स, कीनिया, इन सब ने क्या करा, अपनी कंट्रीज़ के अंदर टूरिज्म को ओपन कर दिया। लेकिन भारत ने बहुत देरी से ओपन किया, हमारी सरकार ने बहुत देरी से यहाँ पर इसको ओपन किया, अराइविंग का एक तरीके से अप्रूवल दिया। तो जो ट्रैवल इंडस्ट्री है वो ये बोलती है भारत आपको आपने देर कर दी है, इंडिया ने देर कर दी है फॉरेन टूरिस्ट को अलाउ करते हुए, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि बहुत सारे लोग अपना टिकट करा चुके हैं दूसरी कंट्रीज़ का, ऐसा यहाँ पे बताया गया है। तो मतलब एग्जाम के लिए कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है यहाँ पर, इसको आप छोड़ भी सकते हो और छोड़ भी देना ही चाहिए। ओके, सारे वैसे आर्टिकल जो इंपॉर्टेंट है वो हम कवर कर ही रहे हैं, जो बेकार है उनको आप छोड़ सकते हो। नेक्स्ट आते हैं पेज नंबर 11 के ऊपर, दैट इज वर्ल्ड सेक्शन. देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। यहाँ पे एक आर्टिकल है, आपको मालूम होगा अफगानिस्तान की क्राइसिस के बारे में। अफगानिस्तान के अंदर क्या दिक्कत चल रही है आप लोगों को मालूम है। दुनिया भर में बहुत सारी कंट्रीज ऐसी हैं जहाँ पर प्रॉब्लम्स रेगुलरली चल रही है, उसमें से एक अफगानिस्तान आपको देखने को मिलेगा। अफगानिस्तान के अंदर तालिबान का कंट्रोल आपको देखने को मिलेगा और आज के टाइम पर तालिबान जब से आया है बहुत सारे अटैक्स देखने को मिल रहे हैं। देखो पहले भी अटैक हो रहे थे, लेकिन अटैक की तेज़ी काफ़ी हद तक बढ़ती जा रही है। अभी हमने रिसेंटली देखा था कि एक अटैक हुआ था कहाँ पर, कुंदुर, कुं, कुंदुज करके एक जगह है वहाँ पर हुआ था। लेकिन अब फिर से एक और अटैक देखने को मिला है अफगानिस्तान शिया मॉस्क के ऊपर, और लगभग इस अटैक में, इस ब्लास्ट के अंदर 41 लोगों की जान गई है। मतलब क्या हो रहा है, इन सब इंसिडेंट के अंदर मारे आम नागरिक जा रहे हैं। सुसाइड बॉम्बर्स के थ्रू ये अटैक किया गया है और ये सुसाइड बॉम्बर्स के थ्रू अटैक फ्राइडे में हुआ है, कांदाहार डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये देखने को मिला। एटलीस्ट यहाँ पर इकतालीस लोगों की जान गई है और बहुत सारे नंबर में लोग इंजर्ड हुए हैं ऐसा बताया गया। ये जो असॉल्ट है ये निकल कर आया एक सुसाइड अटैकर ने किया है और आप कह सकते हो अभी हाल ही में अफगानिस्तान के अंदर हमने जो कुंदुज वाला एरिया है वहाँ पर भी इसी प्रकार का सुसाइड अटैक देखा था। उसके बाद फिर से यहाँ पर एक और सुसाइड अटैक देखा गया है, ये हमने फ्राइडे में सुसाइड अटैक को देखा। तो यह आप कह सकते हो कि काफ़ी हद तक इनस्टेबिलिटी देखने को मिलेगी अफगानिस्तान के अंदर। तो इसके बारे में छोटी सी इन्फॉर्मेशन दी गई है। और आपको मालूम होगा, मैंने आपको बताया भी था, जो ये अटैक हुआ था पहले भी, इसकी जिम्मेदारी इस्लामिक स्टेट खोरासन ने ली थी। इस्लामिक स्टेट खोरासन प्रोविंस वाले ने यहाँ पर इसकी जिम्मेदारी ली कि यहाँ पर यह अटैक इन्होंने करवाया है। लास्ट फ्राइडे में जो अटैक हुआ था, an Islamic State Khorasan suicide bomber attack targeted Shia मुसल शिया मॉस्क इन कुंदुज। मैंने जैसा बताया आपको। तो यहाँ पर क्या है ये इस्लामिक स्टेट खोरासन, मैं आप लोगों को बता देता हूँ, छोटा सा और इम्पोर्टेंट है काफ़ी ज़्यादा। यहाँ पर इस्लामिक स्टेट खोरासन ISIS के जो है बेसिकली ये एक तरीके से आप कह सकते हो कि आ, मतलब IS का ब्रांच है, ISIS का ही ब्रांच आपको ये देखने को मिल पाएगा खुरासन। और इनका गोल क्या है, मतलब ये जो खुरासन है इनका गोल ये है कि जो एशिया वाला रीजन है, चाहे वो चाइना हो जाए, इंडिया हो जाए, इन सब के ऊपर ISIS खुरासन को हावी करवा देना। तो यहाँ पर आप कह सकते हो इनका ये गोल है। बाकी आपको ISIS के बहुत सारे और भी ब्रांचेस देखने को मिलते हैं, ISIS हिजाज, हिजाज के बाद मगरिब, या आपको और भी ब्रांचेस देखने को मिलता है, लेकिन खोरासन आपको इस वाले रीजन के अंदर देखने को मिलता है। इसके बारे में आप लोग एक आइडिया रख सकते हो और इसके बारे में पता होना भी चाहिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, और क्या है हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट।
उसके बाद अभी हमने देखा इंडिया ने फॉरेन टूरिस्ट को अलाउ किया और उसके बाद यूएस ने भी अलाउ कर दिया। मतलब एग्जाम के लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट नहीं है, यूएस ने भी अलाउ कर दिया है। जो भी वैक्सीनेटेड है, जिसने भी यहाँ पर दोनों डोज लगवा रखी है वैक्सीन की, वो 8 नवंबर से ट्रैवल कर सकता है यूएस के अंदर। छोटा सा अपडेट है। आते हैं पेज नंबर 12 के ऊपर, दैट इज बिजनेस सेक्शन। देखेंगे इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को, इकोनॉमी के लिए जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं। इस आर्टिकल में बात हुई है यूएस और इंडिया के जो मिनिस्ट्रियल डायलॉग है वो यहाँ पर देखने को मिला और इस मिनिस्ट्रियल डायलॉग के अंदर इन्होंने फोकस किया है क्लाइमेट फाइनेंस के ऊपर भी, अब की बार की क्लाइमेट को लेकर भी खर्चा जाएगा पैसा। तो हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर ने निर्मला सीतारमन, साथ ही साथ यूएस के ट्रेजरी सेक्रेटरी जेनेट येलेन, इनकी मीटिंग हुई थी थर्सडे में और ये आठवीं मिनिस्ट्रियल मीटिंग थी। US India economic and financial partnership थी और यहाँ पर आप कह सकते हो और भी लोगों ने अटेंड किया वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से, जैसे कि हमारे आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास दास जी हो गए, इन्होंने वर्चुअल वर्चुअली यहाँ पर इसको अटेंड किया है, वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से अटेंड किया है, मैंने आपको बताया। और इस मीटिंग के अंदर आप कह सकते हो काफ़ी कुछ डिस्कशन हुआ जो एक तरीके से आ, हमारा एनवायरनमेंट है उसके ऊपर भी फोकस किया गया है। साथ ही साथ आपको मालूम होगा एनवायरनमेंट को लेकर आने वाले टाइम पर एक बहुत बड़ी मीटिंग होने वाली है, UN climate change conference of parties करके यहाँ पर 26 करके मीटिंग होगी ग्लासगो में। अभी यहाँ पर अक्टूबर के एंड के महीने में लगभग इकतीस अक्टूबर से लगभग आपको मीटिंग देखने को मिलेगी और भारत भी यहाँ पर आप कह सकते हो इस मीटिंग के अंदर देखने को मिलने वाला है। एनवायरनमेंट को लेकर चर्चा हो ही हो ही गई आने वाले टाइम पर और इंडिया जो है आज के टाइम पर पुश कर रहा है बहुत सारे रिचर कंट्रीज़ को, बहुत सारी अमीर कंट्रीज़ को कि आप लोग पेरिस अकॉर्ड क्लाइमेट फाइनेंस जो कमिटमेंट है 100 बिलियन डॉलर पर ईयर तक का लेकर आओ। मतलब कि आपको क्लाइमेट के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा पैसा खर्चना होगा, क्लाइमेट को एक तरीके से आपको क्लाइमेट चेंज को रोकना होगा, ये फोकस भारत रख रहा है। और उसके बाद आज के टाइम पर बहुत सारी कंट्रीज़ का 2030 तक का टारगेट है कि हम लोग अपने क्लाइमेट चेंज हो गया या क्लीन एनर्जी हो गया उसके ऊपर काम करेंगे। यूएस और इंडिया दोनों मिलकर काम करेंगे और यूएस इंडिया का एक क्लीन एनर्जी एजेंडा भी है कि 2030 तक हम लोग अपना नेट जीरो एमिशन की तरफ बढ़ेंगे। ये आप लोग देख पाओगे इस आर्टिकल में मेंशनड है। आने वाले टाइम पर ये जो मीटिंग होगी उसके बाद देखो मीटिंग के बाद ही हम लोगों के पास और भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आ सकती है कि क्या क्या एग्जैक्टली हुआ है। पहले हम लोग प्रेडिक्शन ज़्यादा कर नहीं सकते। अब उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल ये देखने को मिलेगा, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ स्टेटमेंट का काम है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, स्टेटमेंट इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं, लेकिन आप देख पाओगे हमारी फाइनेंस मिनिस्टर का स्टेटमेंट है तो पढ़ना भी चाहिए। हमारी फाइनेंस मिनिस्टर ने बोला है India showing signs of steady economic recovery, मतलब कि इंडिया आज के टाइम पर अपनी इकोनॉमिक रिकवरी की तरफ काफ़ी सारे साइन दिखा रहा है। इंडिया के अंदर जो इकोनॉमी है वो काफ़ी तेज़ी से रिकवर होती हुई नजर आ रही है, ऐसा यहाँ पर हमारी फाइनेंस मिनिस्टर का स्टेटमेंट देखने को मिलेगा। इन्होंने यहाँ पर स्टेटमेंट दिया है, बहुत सारे रिपोर्ट्स के आधारित पर यह स्टेटमेंट दिया है। और आप कह सकते हो आज के टाइम पर ऑब्वियसली यहाँ पर इंडिया का जो जीडीपी ग्रोथ है थोड़ा सा ग्रो हो रहा है, प्लस यहाँ पर चीज़ें जैसे जैसे डेवलप हो रही हैं, एक्सपोर्ट इंक्रीज हुआ है, प्लस उसके बाद एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर तो हमें थोड़ा सा डेवलपमेंट देखने को मिला है। हालांकि कुछ सेक्टर्स हैं हिट हुए थे, लेकिन फिर भी यहाँ पर काफ़ी सारे सेक्टर्स हमारे ग्रो होते हुए नजर आए हैं इवन इन पैंडमिक, ऐसा यहाँ पर स्टेटमेंट दिया गया हमारी फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा। तो ये आप लोग एक आइडिया रख सकते हो, बस खाली पढ़कर इसको हटा दो, ऐसे आर्टिकल में ज़्यादा टाइम वेस्ट करना नहीं है। ओके, अब चलते हैं हम लोग अपने एडिटोरियल सेक्शन की तरफ, देखेंगे आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को।
आज बहुत सारे छोटे छोटे आर्टिकल्स थे लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट थे, बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन था। और ख़ास बात तो यह है और अच्छी बात भी है कि आज सैटरडे है, सैटरडे में एडिटोरियल ज़्यादा नहीं आते हैं। सैटरडे में दो जो दूसरा पेज है वो ग्राउंड जीरो नाम का आता है, इसको आप लोग प्रॉपरली छोड़ सकते हो। यहाँ पर हम लोग एडिटोरियल में सिर्फ और सिर्फ तीन आर्टिकल के ऊपर फोकस करेंगे, जो मैक्सिमम दो ही आर्टिकल के ऊपर फोकस करने वाला है जो कि इंपॉर्टेंट है। ये एक आर्टिकल ये देखने को मिलेगा कश्मीर वायलेंस के ऊपर, इसको हम लोग समझेंगे। उसके बाद यहाँ पर पीएम गति शक्ति के बारे में चर्चा हो रही है, मतलब ये भी आपको पता है दोनों आर्टिकल के बाद। देखो मैं क्या कर रहा हूँ, आपको ज़्यादा से ज़्यादा नोट्स प्रोवाइड करवा देता हूँ हर एक टॉपिक के रिगार्डिंग। होता क्या है, हमारे पास हर एक टॉपिक के अगर नोट्स रखे होंगे तो हम लोग आराम से कोई भी क्वेश्चन उसको सॉल्व कर पाएंगे। मेरी कोशिश यही रहती है। अब यहाँ पे गति शक्ति के बारे में आपको नोट्स प्रोवाइड करवाएं, प्लस उसके बाद यहाँ पर क्या है गति शक्ति आज इसके बारे में आपको बता दूंगा। वापस से कोरोना वायरस वैक्सीन के बारे में, वैक्सीनेशन के बारे में चर्चा हो रही है, इसको आप लोग छोड़ सकते हो, ऐसे आर्टिकल्स यहाँ पर काम के हमारे नहीं हैं। उसके बाद ये आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा, शशि थरूर जी ने लिखा है, तो डेफिनेटली यहाँ पर आपको आर्टिकल के बारे में जो क्रक्स पॉइंट है उसका मैं बता दूंगा, क्योंकि आर्टिकल में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, रीजन को लेकर काफ़ी तक चर्चा हुई है, हम एग्जाम में इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, ये आर्टिकल हमारे एग्जाम के लिए बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है वो मैं यहाँ पर आपको समझाऊंगा डेफिनेटली इस आर्टिकल का क्रक्स एग्जैक्टली यहाँ पर इस आर्टिकल में क्या है, इसका कंक्लूजन। उससे पहले यहाँ पर स्टार्ट करते हैं अपना एडिटोरियल। सबसे पहला आर्टिकल टैकलिंग टेरर करके। देखो आज के टाइम पर हमने देखा जम्मू कश्मीर के अंदर बहुत सारी माइनॉरिटीज़ है जिनके ऊपर अटैक हो रहा है आज के टाइम पर, और ये सारी माइनॉरिटीज़ आज के टाइम पर काफ़ी हद तक डर चुकी हैं, कश्मीरी पंडित डर चुके हैं। और हमने देखा था कश्मीर कश्मीरी पंडित एक्सोडस हुआ था एक बार, और आने वाले टाइम पर फिर से देख सकते हैं कि ऐसा एक्सोडस फिर से देखने को मिल सकता है, क्योंकि आज के टाइम पर बहुत सारी माइनॉरिटीज़ के ऊपर अटैक हो रहे हैं। नाउ अब यहाँ पर बोला गया कि किस प्रकार से हम लोग इस आतंकवाद को टैकल कर सकते हैं। सिविल सोसाइटी, पॉलिटिकल फोर्सेस, यहाँ पर इनको अपना काम बहुत बेहतरीन तरीके से करना पड़ेगा। और सबसे पहली बात, जम्मू कश्मीर के अंदर जो भी माइनॉरिटीज़ हैं इनके अमन से ये जो डर है ये निकालना पड़ेगा, क्योंकि आज के टाइम पर लोग बेचारे काफ़ी हद तक डरे हुए देखने को मिलेंगे। जो नंबर ऑफ डेथ है सिविलियंस की वो लगातार इंक्रीज हो रही है। माइनॉरिटी कम्युनिटी, अब यहाँ पर मैं बोलता हूँ जम्मू एंड कश्मीर के अंदर माइनॉरिटी कम्युनिटी, तो यहाँ पर इस कम्युनिटी के अंदर हिंदूज आ रहे हैं, सिख लोग आ रहे हैं, ठीक है, माइनॉरिटी के अंदर, तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है। टेरर अटैक के बाद मैंने आपको बताया ये बहुत सारे इंसिडेंट्स देखने को मिले कश्मीर वैली के अंदर पिछले कुछ दिनों के अंदर, और साथ साथ दिनों के साथ साथ मैं आपको बता दूं पिछले कुछ सालों के अंदर, तो पिछले पाँच सालों में इंसिडेंट तो डेफिनेटली कम हुए हैं। पिछले पाँच सालों, अगर हम बात करें पिछले पाँच साल से पहले ना, और भी बहुत सारी हिंसा वहाँ पे हुआ करती थी, और भी बहुत सारे माइनॉरिटीज़ कम्युनिटीज़ को मारा जाता था। लेकिन आज के टाइम पर पिछले पाँच सालों के अंदर काफ़ी तेज़ी से यहाँ पर ये वॉयलेंस कम हुआ है ऐसा बताया गया। लेकिन हाल ही में जो हमने वॉयलेंस देखा है कश्मीर वैली के अंदर, उसके पीछे का जिम्मेदार बताया जा रहा है टीआरएफ को। यह है द रेजिस्टेंस फ्रंट, ये आपको देखने को मिलेगा पाकिस्तान बेस्ड जो लश्कर ए ताइबा है उसी के द्वारा सेटअप किया गया है, और ये रेजिस्टेंस फ्रंट ने ही यहाँ पे काफ़ी सारे सिविलियंस को मारा है। ये आप देख पाओगे हिंदू और सिख कम्युनिटी को मारा है, और ये चीज़ें यहाँ पर बताई गई। देखो बहुत सारे मुस्लिम को भी मारा गया, लेकिन यहाँ पर उन्हीं मुस्लिम को मारा गया है जो कि हिंदूज़ को सपोर्ट कर रहे थे, कहीं ना कहीं सिख कम्युनिटी को सपोर्ट कर रहे थे। ये भी आप लोग बहुत सारे रिपोर्ट्स के अंदर मेंशन देखोगे।
तो यहाँ पर और क्या क्या बोला गया, आप देख पाओगे वॉयलेंस लगातार इंक्रीज हो रहा है। अब यहाँ पर कश्मीरी पंडित को लेकर उनके ऊपर काफ़ी हद तक वॉयलेंस देखने को मिला। सिख एम्प्लॉयज़ कश्मीरी पंडित आज के टाइम पर अपनी जॉब छोड़ रहे हैं, जॉब छोड़ छोड़ के टेम्प्रेरी बेसिस पर निकल रहे हैं, बहुत सारों ने परमानेंट बेसिस पर जॉब छोड़ी है, दूसरी जगह पर जा रहे हैं, शिफ्ट हो रहे हैं, काफ़ी हद तक परेशान है आज के टाइम पर सिक्योरिटी को देखते हुए। तो क्या है, देखो एक बार हमने देखा है कि कश्मीरी पंडित एक्सोडस देखने को मिला था, मतलब कि कश्मीरी पंडित को वहाँ से मार मार के निकाला गया था जम्मू एंड कश्मीर से, नाइनटीन नाइन्टीज़ की बात है। क्या वापस से ये सारी सिनेरियो क्रिएट हो रहा है? क्या वापस से हम लोग ये सारी चीज़ देख रहे हैं? क्योंकि वापस से आप देख पाओगे पंडित्स को टारगेट किया जा रहा है, सिख कम्युनिटी को टारगेट किया जा रहा है। तो यहाँ पर आप लोगों को ज़रूरत है, जो आपकी पॉलिटिकल फोर्सेस हैं, यहाँ पर जो हमारी फोर्सेस, सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, उनको ज़रूरत है कि आप लोग यहाँ पर इनके मन में जो ये एक तरीके से डर है उसको निकालो। डर निकालने के साथ साथ आप इनको एक सिक्योरिटी प्रोवाइड करवाओ, एक बेहतरीन सिक्योरिटी प्रोवाइड करवाओ, जो कि हमारे होम मिनिस्टर ऑलरेडी कह ही चुके हैं कि किसी को डरने की ज़रूरत नहीं, हम लोग सिक्योरिटी डेफिनेटली प्रोवाइड करवाएंगे। तो जो भी हमारी यहाँ पर ये बताया गया सिचुएशन है, इसको यहाँ पर एक तरीके से एक इनिशिएटिव लेना चाहिए ताकि हम लोग ये जो पूरा का पूरा वायलेंस है, जो माइनॉरिटी कम्युनिटी के अगेंस्ट हैट्रेड निकल रहा है, इसको हम लोग कम से कम कर सकें। ये मेन फोकस रखा जाना चाहिए। और कश्मीरी जो पंडित एक्सोडस है, यानी कि कश्मीरी पंडित के मन में जो फियर है, ये इनके मन में जो डर है, उसको बढ़ने से रोकना पड़ेगा। और अब कब रोक सकते हो? जब यहाँ पे हमारी जो फोर्सेस है वो मिलकर काम करेंगी, जब पॉलिटिकल फोर्सेस मिलकर काम करेंगी, ये लोग मिलकर यहाँ पर काम कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर ये लोग यहाँ पर आज के टाइम पर कर भी रहे हैं। हमने भी पेज नंबर वन पे एक आर्टिकल डिस्कस किया था जहाँ पर बहुत सारे मिलिटेंट्स को मारा गया। तो इस प्रकार के इंसिडेंट्स लगातार देखने को मिल रहे हैं और आपको एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करना पड़ेगा जो कि कहीं ना कहीं यहाँ पर एक तरीके से टेररिज्म है ख़त्म करे और टेररिज्म यहाँ पर कम से कम हो, देन यहाँ पर लोग काफ़ी हद तक शांति से रह सकेंगे। देन साथ ही साथ बहुत सारे लोगों का कहना है यहाँ पर आप क्या कर सकते हो। देखो यहाँ पर इस सारे क्राइसिस देखने की वजह यहाँ पर जो स्टेटहुड है, यानी कि जैसा हमने देखा आर्टिकल 370 को एब्रोगेट किया गया था, उसको वापस से रिस्टोर कर सकते हो, ये यहाँ पर बोला गया है। रिस्टोरेशन की वजह से कंप्लीट रिजम्पशन हो सकता है प्रेस फ्रीडम का और इससे एनवायरनमेंट अच्छा सा क्रिएट हो सकता है और यहाँ पर आप कह सकते हो टेररिज्म को टैकल कर सकते हो, ये इस आर्टिकल के अंदर मेंशन किया गया है। तो ये यहाँ पर इस आर्टिकल में बताया गया। आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। नेक्स्ट आर्टिकल में चर्चा की गई है फास्ट एंड फॉरवर्ड। आपको मालूम होगा पीएम गति शक्ति को हाल ही में लॉन्च किया गया। गति शक्ति को बोला गया है नेशनल मास्टर प्लान और ये जो मास्टर प्लान है इसको लॉन्च कर दिया गया तेरह अक्टूबर तेरह अक्टूबर को हमारे प्राइम मिनिस्टर के द्वारा। और हमारे प्राइम मिनिस्टर यहाँ पर फोकस करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा जो हमारे कंट्री का इंफ्रास्ट्रक्चर है वो डेवलप हो। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होगा तो जो प्रोडक्शन की एक तरीके से लॉजिस्टिक कॉस्ट होती है वो अपने आप कम हो जाएगी। लॉजिस्टिक कॉस्ट मतलब कि कहीं पर प्रोडक्शन हो रहा है सामान का, प्रोडक्शन होने के बाद वो सामान कंज्यूमर तक पहुंचेगा तो बीच में जो लॉजिस्टिक कॉस्ट लगती है वो लगातार कम होगी अगर हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होगा तो। आज के टाइम पर फोकस हम लोग रख रहे हैं और साथ ही साथ इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर लगभग 16 मिनिस्ट्रीज़ काम करती हैं, लेकिन होता क्या है मिनिस्ट्रीज़ अलग अलग काम करती रहती हैं, कोई किसी मिनिस्ट्री कोई अलग काम कर रही है, कोई मिनिस्ट्री अलग काम कर रही है। तो क्या होगा, अब इन सब मिनिस्ट्री को एक प्लेटफॉर्म पर लाया जाएगा, ये सारी मिनिस्ट्री साथ मिलकर काम करेंगी। ये मेन पर्पस है पीएम गति शक्ति का। देखो होता क्या है, मान लो एक हाईवे बन रहा है, ये हाईवे बना रहा है कोई यहाँ पर मान लो नेशनल हाईवे अथॉरिटी ऑफ इंडिया बना रहा है, ठीक है, एनएचआई बना रहा है। लेकिन क्या होगा, यहाँ पर मान लो एक तरीके से ऑप्टिकल फाइबर बिछना है, इस हाईवे के अंदर ऑप्टिकल फाइबर भी बिछना है, लेकिन उस ऑप्टिकल फाइबर को कोई दूसरी कंपनी बिछानी है, कोई दूसरी कंपनी यहाँ पर इस ऑप्टिकल फाइबर को बिछानी है। लेकिन होता क्या है, यहाँ पर national highway authority of India ने इस हाईवे को तैयार कर दिया, बिल्कुल बिल्कुल तैयार कर दिया। अब बाद में यहाँ पर ये मिनिस्ट्री जगती है कि यार इसमें तो ऑप्टिकल फाइबर बिछना था, तो फिर से तोड़ो इस रोड को, तोड़कर यहाँ पर ऑप्टिकल फाइबर बिछाओ। ऐसे ही तो होता है आज के टाइम पर, रोड्स पहले बनी पड़ी हैं और फिर उसके बाद यहाँ पर तोड़ फोड़ होकर गैस की पाइपलाइन बिछ रही है, ऑप्टिकल फाइबर बिछ रही है, टेलीफोन लाइन बिछ रही है, ऐसा बाद में देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये क्या होगा, इस तोड़ फोड़ को रोका जाएगा। जितनी भी मिनिस्ट्रीज़ हैं, ये जो अलग अलग मिनिस्ट्रीज़ अलग अलग मिनिस्ट्री अलग अलग के लिए काम कर रही हैं, तो सब मिनिस्ट्री को साथ में एक ही प्लेटफॉर्म पर लेकर आया जाएगा, सब मिलकर साथ में काम करेंगे। मान लो एक रोड बन रही है तो जिस जिसका काम है, कंस्ट्रक्शन का जिसका काम है वो अपना काम करेगा, ऑप्टिकल फाइबर का काम है उसका अपना काम करेगा, तो सब मिलकर यहाँ पर काम करेंगे एक साथ, जिससे यही होती है एक साथ काम करने की पावर। इससे क्या होगा, सारा काम बहुत बेहतरीन तरीके से रेगुलरली टाइम टू टाइम होता हुआ नजर आने वाला है, ये यहाँ पर बोला गया। अब उसके बाद मैं आपको कुछ छोटी सी इन्फॉर्मेशन देता हूँ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, इस आर्टिकल में मेंशन नहीं की गई है, उसको नोट डाउन करना बस काफ़ी रहेगा। पीएम गति शक्ति के अंदर क्या क्या चीज़ें बनाई जा रही हैं। सबसे पहली बात, यहाँ पर 11 इंडस्ट्रियल कॉरिडोर्स बनाए जाएंगे, दो डिफेंस कॉरिडोर्स बनाए जाएंगे, प्लस उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो दो लाख रूट किलोमीटर का नेशनल हाईवे बनाया जाएगा। ये सारा कंस्ट्रक्शन किया जाएगा। हम लोग अपना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रहे हैं, मेन काम यहाँ पर क्या है, इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना इस पीएम गति शक्ति का। उसके बाद यहाँ पर और क्या बनाया जाएगा, 220 एयरपोर्ट, हेलीपोर्ट, वाटर एरोड्रोम्स बनाने वाले हैं। देन उसके बाद एडिशनल 17,000 किलोमीटर की गैस पाइपलाइन भी बनाई जाएगी। देन उसके बाद 109 pharma and medical device clusters बनाए जाएंगे, 90 textile clusters, mega textile clusters parks बनाए जाएंगे। तो ये मेन फोकस रखा गया है पीएम गति शक्ति के अंदर। इन सब चीज़ों के ऊपर डेवलपमेंट देखने को मिलेगा। मेन काम क्या है, मिनिस्ट्रीज़ को साथ में लेकर आएंगे, साथ में लेने के बाद इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करेंगे। अब इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर काम चलेगा तो इससे क्या होगा, लोगों के पास नौकरियाँ भी आएंगी, बहुत सारी इंप्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ निकल कर आएंगी। हमने देखा है कोरोना के समय पर लोगों ने लोगों की जॉब गई है, जॉब लॉस देखने को मिला है काफ़ी हद तक। अब क्या होगा, बहुत सारा इन्वेस्टमेंट देखने को मिलेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर डेवलपमेंट देखने को मिलेगा, तो लाखों की कगार में यहाँ पर रोजगार भी देखने को मिलने वाला है। तो ये कुछ यहाँ पर खास बात देखने को मिलेगी पीएम गति शक्ति के। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद ये जो आखिरी एडिटोरियल है ये बात करता है किस चीज़ के बारे में, it's time to rise in defence of Bollywood. मतलब आज के टाइम पर हम देख रहे हैं कि बॉलीवुड, अभी एक आर्टिकल क्यों मेंशन किया गया है न्यूज़ में, क्यों है, क्योंकि यहाँ पर सिंपल सा रीजन मैं आपको बता दूं, शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान अरेस्ट किया गया, अरेस्ट किया गया, ठीक है, एनसीबी ने अरेस्ट किया आर्यन खान को, आपको मालूम होगा, न्यूज़ सबको मालूम होगी। आर्यन खान को जो अरेस्ट किया गया है एनसीबी के द्वारा, ठीक है, लंबे समय से अरेस्ट देखने को मिल रहा है, एक ड्रग के केस में अरेस्ट किया गया था, वो आज के टाइम पर भी आप लोग देख पाओगे रेगुलरली ये केस चल रहा है। लेकिन अब उसके बेसिस पर यहाँ पर एक चीज़ ये देखने को मिलेगी, हमारे जो एक तरीके से शशि थरूर जी हैं, इन्होंने मेंशन ये किया कि जो बॉलीवुड है इसके रिगार्डिंग शुरू से ही यहाँ पर ऐसी प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही हैं। शुरू से बहुत सारे केसेस देखने को मिल रहे हैं। मैंने आपको बताया ना आर्यन खान का केस यहाँ पर इन्होंने एक तरीके से एज अ न्यूज़ इस्तेमाल किया, देन उसके बाद इन्होंने बहुत सारे इंसिडेंट्स डिस्क्राइब करे गए। इनफैक्ट आप देख पाओगे यहाँ से लेकर यहाँ तक सारे इंसिडेंट्स ही समझा इन्होंने, ऐसे ऐसे इंसिडेंट देखने को मिले। लेकिन इस आर्टिकल में बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी हैं जो कि हम लोग कदापि अपने एग्जाम में इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, तो यहाँ पर उनको आप लोग को स्किप करना है, ठीक है। यहाँ पर आप देख पाओगे अलग अलग मतलब बहुत सारी बहुत सारे केसेस ऐसे देखने को मिला है, बहुत सारे केसेस। यहाँ पर आप यही पढ़ोगे ना इस वाले पैरा को, बहुत सारे केसेस अलग अलग देखने को मिल पाएंगे। हर एक कभी कोई फिल्म आती है उसके रिगार्डिंग बहुत सारा वॉयलेंस चालू हो जाता है, कभी कोई फिल्म आ रही है उसके रिगार्डिंग वॉयलेंस चालू हो जाता है, कभी किसी एक्टर के रिगार्डिंग वॉयलेंस चालू हो जाता है। तो बॉलीवुड के रिगार्डिंग बॉलीवुड हमेशा से यहाँ पर क्रिटिसिज्म में देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर शशि थरूर जी बोल रहे हैं कि बॉलीवुड के डिफेंस में आना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, ये टाइम आ चुका है कि बॉलीवुड को हम लोगों को इसका डिफेंस में आना पड़ेगा। आज के टाइम पर बॉलीवुड लगभग हर साल 2000 फिल्म्स बना रहा है, ऐसा इनके द्वारा मेंशन किया गया। साथ ही साथ आज के टाइम पर फिल्म्स काफ़ी हद तक रीच हो रही हैं, दूसरी दूसरी जगह पर जा रही हैं। हम लोगों को इसको और बढ़ाना पड़ेगा, हमको इसको और बढ़ाना की बजाय हम लोग यहाँ पर आज तक काफ़ी टाइम पर का, काफ़ी हद तक क्रिटिसिज्म देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ यहाँ पर बोला गया हम लोग को अलाउ करना चाहिए हमारे फिल्म मेकर्स को, क्रिएटिव फ्रीडम्स को, और एक तरीके से स्टॉप हैरेसिंग देम, मतलब कि इनको हैरेस कम किया जा सके। साथ ही साथ यहाँ पर आप कह सकते हो जो मीडिया एक तरीके से प्रोसिक्यूशन है उनको इंक्रीज़ किया जा सके। तो यहाँ पर मकसद ये है कि देखो बॉलीवुड के डिफेंस में आओ, ऐसा यहाँ पर शशि थरूर जी बोल रहे हैं कि यहाँ पर लोगों को हैरेस वगैरह करना बंद करो, काफ़ी हद तक आपको ये देखने को मिलेगा, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर जो अभी हमारे फिल्म मेकर्स जो भी फिल्म बना रहे हैं उनके लिए एक तरीके से क्रिएटिव फ्रीडम होना चाहिए, ना कि यहाँ पर ऐसा क्रिटिसिज्म होना चाहिए जिसकी वजह से लोग लोग काफ़ी हद तक हर्ट हों। तो ये चीज़ यहाँ पर मेंशन करेंगे, मतलब आर्टिकल एग्जाम के लिए तो कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, यहाँ पर जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट था ये बहुत इंपॉर्टेंट था, ये आप लोग क्लियरली अपने सिलेबस से रिलेट होते हुए देख पाओगे, और ये बहुत इंपॉर्टेंट था। तो दोनों ही आर्टिकल हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ये हमें पता चल ही रहा है देखकर ही कि आर्टिकल क्या इंपॉर्टेंस रखता है। ओके, तो गाइस इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त। आई होप आप लोगों को सभी आर्टिकल्स अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। नाउ मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।